चलिए आज आपके सामने प्रश्न है कि शायद आप देख भी पा रहे होंगे कि पहला प्रश्न आपके सामने है कि ncf 2005 में सर्वाधिक बल किसका दिया जाता है। देखिए आज की जो टॉपिक हम लोग के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो ये गणित की गणित शिक्षण है, अगर इसको कहा जाए तो गणित शिक्षण है। गणित शिक्षण की अगर हम बात करें, गणित शिक्षण यह अपने आप में एक महत्वपूर्ण अध्याय होता है। अगर हम आजकल के परीक्षा में अगर हम CTET की बात करें तो CTET में ये अकेले पंद्रह नंबर की मैथ आती है, तो पंद्रह नंबर की मैथमेटिक्स pedagogy आती है। इसका मतलब ये है कि जितना मैथमेटिक्स पढ़ेंगे उतना अगर हम pedagogy क्लियर कर लेंगे मैथ की pedagogy, तो आपके पंद्रह नंबर पूरे सेफ हो जाएंगे। मेरी इस बात की गारंटी है कि आप लास्ट तक पढ़ते पढ़ते इन सारी चीज़ों को पूरी तरह समझ जाएंगे और पूरे मनोयोग के साथ हम लोग मन से सब चीज़ों को, टॉपिकों को पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए आप लोग तैयार हैं ना साथ में? पहला प्रश्न आपके सामने दिया है, शायद आप देख भी रहे होंगे, ncf 2005 सबसे ज़्यादा किस पे बल देता है? ncf 2005 किस बल बात पे सबसे ज़्यादा बल देता है? आप कमेंट करके अपने जवाब दीजिएगा, क्योंकि कमेंट करेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा, आपका समय बच जाएगा। तो ज्ञान की संरचना में, अवधारणाओं को रटने में, कठिन सवालों को हल करने पर, तेजी से गणित करने पर। जल्दी से अपने जवाब जरूर दीजिएगा। उम्मीद करते हैं आपके जवाब हमें जरूर मिलेंगे और हम आपके जवाब की प्रतीक्षा भी कर रहे हैं। जल्दी बताइएगा कमेंट करके, ठीक है। क्योंकि हाँ एक बात और है कि पोल कराने में तो हमने यहाँ पे देखा कि आ, मैं पूरी टॉपिक को भी क्लियर करते चलूँगा। यहाँ पे ज्ञान की संरचना, अवधारणाओं को रटने पर, कठिन सवालों को हल करने पर, तेजी से गणित करने पर। तो मेरी बात को ध्यान सुनिएगा, पोल की जगह हम लोग अपनी बातों को स्पष्ट करते हैं और तथ्यों को समझने का प्रयास करते हैं। देखिए तेजी से गणित हल करने पे, तो ये ncf 2005 ये कहता है कि तेजी से गणित हल करना, ये वो नहीं कहता, मतलब उसका उद्देश्य ही नहीं है कि तेजी से गणित सिखाना। फिर आता है यहाँ कठिन सवालों को हल करने पर। जी नहीं, ncf 2005 भी ये भी नहीं कहता कि आप कठिन सवाल हल करिए, वो इस बात का भी खंडन करता है। फिर आगे देखेंगे हम लोग अवधारणाओं को रटने पर। एक बात और आप नोट कर लीजिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा, यह कभी किसी भी बात को रटने पर बल नहीं देता। ncf 2005 रटने पर, स्मरण करने पर, याद करने पर, इन सभी तथ्यों पे वो बल नहीं देता। तो आपका जो बचेगा वो क्या है? विकल्प ए है, ज्ञान की संरचना पर। किस पर? ज्ञान की संरचना पर। मतलब ncf 2005 ये चाहता है कि आपके ज्ञान की संरचना बढ़े और आपके ज्ञान को बाहर की दुनिया से जोड़कर बताया जाए, बाहर की दुनिया से जोड़कर पढ़ाया जाए, किसी भी चीज़ को रटाया ना जाए, गणित को उनके आम जीवन से, आम जो दैनिक जीवन होती है उनके रूपरेखा से जोड़कर उन्हें पढ़ाया जाए। यह ncf 2005 का सबसे पहला, सबसे बड़ा उद्देश्य होता है, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग, अब अगला प्रश्न है, इसका विकल्प आपको समझ में आ गया होगा, इसका विकल्प क्या है, ए इसका राइट आंसर होगा। अब अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। जो अगला प्रश्न आपका कहता है वो प्रश्न नंबर दो है। प्रश्न नंबर दो के बारे में अगर हम लोग देखें तो ये कह रहा है कि चौथी कक्षा के विद्यार्थियों के लिए अधिगम उद्देश्य, ठीक, अधिगम उद्देश्य मेरी बात प्रश्न को ध्यान समझिएगा। विद्यार्थी दशमलव वाली दो संख्याएं जो कि दशमलव के दो स्थान तक हैं, क्रम रखने की तुलना करने की योग्यता रखता है। यह अधिगम का उद्देश्य कौन सा उल्लेख करता है? प्रश्न काफी आसान है, थोड़ा सा आप लोग समझ लेंगे तो प्रश्न को आसानी से कर लेंगे। ये दो घंटे की सेशन चलेगा। दो घंटे में हम लोग ये प्रयास करेंगे कि सौ प्रश्न को कम से कम हल कर लिया जाए। सौ से डेढ़ सौ प्रश्न हल करने का हम लोग का टारगेट है और हम लोग दो घंटे सेशन चलना ये तो कंफर्म है, लगभग दो घंटे होगा। तो आप लोग इसका जरा कंफर्म करके बताइएगा कि इसका प्रश्न का जवाब क्या होगा। चौथी कक्षा के विद्यार्थी के लिए अधिगम उद्देश्य दिया गया है। विद्यार्थी दशमलव वाली दो संख्याओं को क्या होगा, जल्दी से बताइएगा इसका उत्तर क्या होगा। देखिए प्रश्न को अगर ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, विद्यार्थी दशमलव वाली दो संख्याएं हैं जो कि दशमलव के दो स्थान तक के हैं, क्रम रखने के उसकी तुलना करने की योग्यता रखता है। अब देखिए यहाँ पे एक आ रहा है विकल्प आपका प्रतीकात्मक उद्देश्य। एक एक उद्देश्य को पूर्ति करते हैं हम लोग। प्रतीकात्मक, ये प्रतीकात्मक माने चिन्ह वाला होगा, ये शायद हो सकता है। सुव्यवस्थित क्रम, फिर कह रहा है सामाजिक उद्देश्य। जी नहीं, इसका सामाजिक उद्देश्य कोई नहीं, क्योंकि पढ़ाना गणित में सुव्यवस्थित करना दो अंक की दशमलव को तो ये भी नहीं होगा, विषयात्मक ये भी नहीं होगा। अब इसका जो सबसे उपयुक्त विकल्प होगा वो आपका होगा विकल्प बी। जिन्होंने बी बताया तो उनका राइट आंसर है सुव्यवस्थित ध्येय। क्या होगा? सुव्यवस्थित ध्येय होगा। क्या होगा इसका? सुव्यवस्थित ध्येय होगा। आप लोग समझ लीजिएगा कि यहाँ पे प्रश्न को ध्यान से समझिएगा कि चौथी कक्षा में जो विद्यार्थी हैं उनके अधिगम उद्देश्य का स्थान दिया गया है। किसका अधिगम उद्देश्य? तो किसका? सुव्यवस्थित करने का। इस प्रश्न का अगर हम लोग विकल्प देखें, यहाँ पे देख रहे हैं टॉपिक, ये अधिगम उद्देश्य दिया गया है, इसलिए इसका उत्तर क्या होगा? यह होगा बी, इसका राइट आंसर होगा। यहाँ से किसी कोई दिक्कत कोई समस्या हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, कोई टॉपिक अगर आपको समझ में ना आ रही हो, ताकि हम इसे दोबारा पूरी तरह से स्पष्ट कर दें। बताइए कमेंट करके क्या किसी को दिक्कत कोई समस्या आ रही है, नहीं आ रही है तो हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न आपके बीच आ चुका है। गणित की, ध्यान से देखिएगा, गणित की पाठ्य पुस्तक, गणित की पाठ्य पुस्तक में विभिन्न प्रकरण खंड अभ्यास, देख रहे हैं अभ्यास को समावेशित करने का क्या उद्देश्य है। जल्दी से आप कमेंट करके जवाब दीजिएगा कि जो गणित की पाठ्यपुस्तक होती है, जो गणित की किताब होती है, उसमें विभिन्न प्रकरणों में खंड अभ्यास समय को समावेशित करने का या आ, मतलब आप देखें गणित किताब में अभ्यास सेक्शन दिया गया होता है, इसका क्या उद्देश्य होता है, इसका सबसे प्रमुख कारण क्या है। तो आप हमें कमेंट करके अपना जवाब हमें जरूर दीजिएगा अपने कमेंट सेक्शन बॉक्स में। क्या होगा, जल्दी से जवाब देके बताइए कि क्या होगा इसका। मैं उम्मीद करता हूँ आप इसका जवाब हमें जरूर देंगे और स्पष्ट तरीके से देंगे। यहाँ पे चार प्रकार के विकल्प, एक बार विकल्प को पढ़ लेते हैं। विद्यार्थियों को आनंद व मस्ती प्रदान करने के लिए, दैनिक जीवन में बदलाव प्रदान करने के लिए, समय का बेहतर सदुपयोग निश्चित करने के लिए, विस्तृत अधिगम अवसर प्रदान करने के लिए। जल्दी से कमेंट करके बताइएगा इसका क्या होगा।
आइए इसके बारे में एक एक करके इन पर चर्चा करते हैं। कह रहा है पहले जी आप लोग के जवाब एकदम सही आ रहे हैं, जो लाइव है वो देख रहे हैं और लाइव बताएं, और जो बाद में आके देखेंगे वो अपने बाद में बताएंगे ये क्या चीज़ें कैसे हैं। तो आप सभी लोग अपने अपने जवाब दे सकते हैं और ये आपके लिए महत्वपूर्ण क्लास होगी और इसे आप अंत तक देखिएगा ताकि आप अपने अधिगम उद्देश्य को पूरी तरह से पूर्ति कर लें। देखिए क्या रहा, विद्यार्थियों को आनंद देने के लिए, देखिए आनंद मस्ती का मतलब यानी खेल अलग है और आनंद देना अलग है। दैनिक दिनचर्या में बदलाव करना, जी नहीं, अभ्यास से दैनिक दिनचर्या बदलाव नहीं होगा। समय का बेहतर सदुपयोग करने में निश्चित ये भी नहीं होगा। इसका जो उपयुक्त उत्तर आपका होगा वो होगा विस्तृत अधिगम अवसर प्रदान करने के लिए, इसलिए इसका उत्तर डी है। जितने लोगों ने डी बताया था उन सभी के जवाब पूरी तरीके से सही हैं। प्रश्न नंबर तीन का जो विकल्प होगा डी इसका राइट आंसर होगा, डी इसका सही जवाब होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, जो प्रश्न नंबर आपका चार है। चार आप लोग देख पा रहे होंगे। चार प्रश्न की क्या बात है कि गणित शिक्षण, गणित शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य है। गणित शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो जल्दी से कमेंट करके बताइएगा गणित शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य क्या है। के लिए पढ़ रहे हैं यहाँ पे देखिएगा गणित शिक्षण का उद्देश्य क्या है बच्चों में। आइए हम लोग प्रश्न देखते हैं। तर्कपूर्ण ढंग से सोचने की शक्ति विकसित करना, रटने की शक्ति का विकास। देखिए जहां पे रटना आ जाए, याद करना जो विकल्प पहले गलत कर दिया करिए, हमेशा याद रखिएगा एक बात। दूसरा सूत्र, देखिए यहां भी याद करने की बात कर, ये भी गलत। जहां पे याद करना, रटना, विस्मरण करना, शब्दावली, वो तुरंत गलत करिएगा। फिर सवाल हल करने की क्षमता विकसित करना, सवाल को हल करने की क्षमता विकसित करना, ये भी क्या है आपका गलत। इसलिए इसका जो विकल्प होगा अपने आप आपको समझ में आ गया इसका विकल्प क्या है, ये हो गया कि ताकि तर्कपूर्ण ढंग से सोचने की शक्ति विकास होती है। गणित शिक्षण का सबसे प्रमुख उद्देश्य क्या है, सबसे बड़ा उद्देश्य क्या है कि आप जो भी चीजें पढ़ें, जो बच्चों को पढ़ाएं, वो तर्कपूर्ण ढंग से सोचे। ऐसा नहीं इनको रटवाना है, याद करो, ऐसा कदाचित नहीं करना है। लोग कहते हैं CTET में चारों विकल्प सही लगते हैं, जी नहीं, अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो चार में से आपको एक ही विकल्प समझ में आएगा कि नहीं नहीं एक ही विकल्प सही है। इसलिए तर्कपूर्ण ढंग से सोचने की शक्ति विकसित करना। इस प्रकार प्रश्न नंबर चार का जो विकल्प है वो क्या होगा आपका, वो ए इसका राइट आंसर होगा। समझ में आ गया आप लोग को? अपने जवाब देते रहिएगा, हम आपके जवाब भी पढ़ते रहते हैं। फर्क कितना है, हम क्लास में बात इसलिए नहीं करते, आपका समय बहुमूल्य है और आप सिलेक्शन के लिए पढ़ रहे हैं, ऑनलाइन पेड क्लास में पढ़ रहे हैं, या मजाक करने के लिए नहीं आए हैं। ठीक है, तो ये समझ में आ गया। अगले प्रश्न की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर चार हो चुका है। कोई दिक्कत, कोई समस्या आप कमेंट कर सकते हैं अपने सवाल समस्या को। आगे देखते हैं गणित की भाषा। यहाँ पे प्रश्न है आपके सामने कि गणित की भाषा में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है। आइए देखते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसका जवाब हमें जरूर देंगे। ठीक, इसका गणित के सूत्रों को, गणित के संकेतों को, गणित की संख्याओं को। बताइए गणित की भाषा में किन का प्रयोग किया जाता है? जल्दी से बताइए गणित की भाषा में किन का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे एक विकल्प था, ये जो डी है, ये इसमें थोड़ा सा गलती हो गया, मैं इसको काट के लिख देता हूं। यहां से होगा ये सभी, यहाँ पे क्या होगा, ये सभी लिख लीजिएगा, ये सभी, ये लिख लीजिएगा, ये सभी, यहाँ पे काट के लिख लीजिएगा ये सभी, ऑल ऑफ दीज. चौथा विकल्प लिखिएगा ऑल ऑफ दीज. अब यहाँ पे देखिएगा हम लोग, हमने क्या देखा, जो गणित की भाषा होती है उसमें सूत्र का भी प्रयोग होता है। गणित की भाषा में सूत्र का क्या होता है, प्रयोग होता है। और किसका प्रयोग होता है, उसके संकेत का भी, गणितीय संकेतों का भी प्रयोग होता है, गणितीय संख्याओं का भी प्रयोग होता है। इसलिए इसका उत्तर होगा ये सभी, ऑल ऑफ दीज. क्या होगा इसका, ऑल ऑफ दीज होगा। ठीक है, यहां से कोई दिक्कत, कोई समस्या आपको नहीं है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद जो लोग लाइव देख रहे हैं, और ये बाद में भी आप वीडियो देख सकते हैं, लाइव भी और बाद में। अगला है यह प्रश्न नंबर छह, शायद आप पढ़ पा रहे होंगे। प्रोफेसर शुल्टज के अनुसार गणित बढ़ाने का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? प्रोफेसर शुल्टज के अनुसार गणित बढ़ाने का प्रमुख उद्देश्य क्या है? ध्यान से इसका जवाब दीजिएगा। दूसरी विधाओं में सहायता करना, मानसिक शक्ति का विकास करना, खाली समय का सदुपयोग करना, प्राथमिक तथा सामान्य सिद्धांतों का परिचय कराना। जल्दी जल्दी फटाफट इस प्रश्न का उत्तर दीजिएगा। मैं उम्मीद करता हूं आप सब अपना जवाब एकदम राइट और सही देंगे। इसका उत्तर क्या होगा, मानसिक शक्ति का विकास करना। तो जितने लोगों ने जवाब अपना बी दिया है उन सभी के जवाब सही हैं। ये पोल से ज्यादा बेहतर है कि अपने जवाब टाइप कर रहे हैं, आपका समय बच जा रहा है, क्योंकि आपके सिलेक्शन के लिए, अभ्यर्थी के लिए समय बहुत महत्वपूर्ण होता है। खासकर परीक्षाओं में समय तो ऐसा भागता है जिसे लग रहा है कब आया समय कब भाग गया। तो खासकर हमें परीक्षाओं में इस बात का विशेष ख्याल रखना होता है। आगे बढ़ते हैं अगले क्लास में, अगले टॉपिक पे। अगला टॉपिक आपका क्या है, ध्यान से देखिएगा। प्रश्न नंबर सात, उम्मीद करते हैं आप प्रश्न नंबर सात को पढ़ लिए होंगे, समझ भी लिए होंगे। कह रहा है कि कोठारी कमीशन, कोठारी आयोग आप जानते हैं, कोठारी कमीशन उन्नीस सौ चौसठ छाछठ ने गणित के प्रचलित पाठ्यक्रम में निम्न में से किस कमियों को बताया है, किस कमी को उन्होंने बताया है। आइए इसके बारे में देखते हैं। गणित का वर्तमान पाठ्यक्रम अपूर्ण है, उन्होंने बताया गणित का वर्तमान पाठ्यक्रम अपूर्ण है, या इसमें क्रियात्मक तथा रचनात्मक कार्यों का अभाव है, या पाठ्यक्रम अति बोझिल है। उन्होंने क्या बताया इसमें से? आपके सामने चार विकल्प हैं, आप कमेंट करके बताइएगा इसमें क्या आपका सबसे उपयुक्त विकल्प सही होगा, कौन सा विकल्प इसमें सबसे सही होगा। उम्मीद करते हैं आप अपना जवाब जरूर देंगे।
जवाब दीजिए। आप लोग के जवाब एकदम सही आ रहे हैं। उन्होंने अगर यहाँ पे देखा जाए तो गणित को वर्तमान पाठ्यक्रम क्या अपूर्ण, उन्होंने ये, ये कहा है। फिर उन्होंने कहा इसमें क्रियात्मक तथा रचनात्मक कार्यों का भी बहुत ही अभाव है, और फिर कहते हैं पाठ्यक्रम अति बोझिल है। इस प्रकार उन्होंने जो इस प्रश्न का उत्तर दिया था वो यह है, डी होगा, एक दो और तीन तीनों होगा। वहां पे क्या होगा, यहाँ पे एक दो और तीन तीनों होगा। ठीक, एनी डाउट किसी को? कोई नहीं जी। कौन कौन लाइव है जरा कमेंट करके बता दे, कौन कौन लोग लाइव है, कम से कम ये तो पता चल जाए लाइव कितने लोग हैं। अच्छा एक लोग, चलिए कोई बात नहीं। अगला है, गणित की अच्छी पाठ्य पुस्तक की विशेषता क्या होनी चाहिए? अगर कोई गणित की पाठ्य पुस्तक है उसकी प्रमुख विशेषता क्या क्या होनी चाहिए? एक, हल किए हुए अनेक उदाहरण तथा अभ्यास के कुछ प्रश्न होते हैं। ध्यान देखिएगा, हल किए हुए अनेक उदाहरण हैं तथा अभ्यास के कुछ प्रश्न होते हैं, ये विकल्प ए कह रहा है। ठीक, अब आते हैं बी की तरफ। पर्याप्त हल किए हुए उदाहरण तथा अभ्यास के लिए अधिक मात्रा में प्रश्न होते हैं। सभी अभ्यास प्रश्न हल किए होते हैं। ऑल ऑफ these क्या होगा, जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। इसमें सभी जो विकल्प है आपस में एक बार इनको हम लोग देख लेते हैं। क्या रहा है, हल किए हुए अनेक उदाहरण और कुछ प्रश्न होते हैं। ठीक, प्रश्न कुछ होते हैं, ऐसा तो है नहीं, आपने देखा होगा उदाहरण कम होते हैं, प्रश्न ज्यादा होते हैं। ठीक है, इसलिए जो विकल्प ए है वो क्या होगा, गलत हो गया यहाँ पे। अब आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, पर्याप्त मात्रा में हल किए हुए उदाहरण होते हैं तथा अभ्यास के लिए अधिक प्रश्न होते हैं। देखिए इसका उपयुक्त जो विकल्प होगा वो इसका बी राइट आंसर होगा। बी क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। अब आगे बढ़ते हैं। सभी अभ्यास हल्के होते हैं, ये भी गलत है और ये भी गलत है, इसलिए इसका उपयुक्त उत्तर क्या होगा, बी इसका राइट आंसर होगा, डी इसका सही जवाब होगा। समझ में आया आप लोग को? कोई दिक्कत किसी को, कोई समस्या? कोई समस्या हो तब कमेंट करके बता सकते हैं, जो भी दिक्कत है, जो भी समस्या आपको आए। अगला है, कक्षा में प्रश्न प्रश्न पूछने का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? जो कक्षा में प्रश्न पूछा जाता है उसका प्रमुख उद्देश्य क्या होता है? यहाँ पे आपके विकल्प दिए गए हैं। रुचि और उत्सुकता उत्पन्न करने के लिए, छात्रों को अभिप्रेरित करने के लिए, पूर्व ज्ञान के परीक्षण के लिए, ऑल ऑफ these उपरोक्त सभी। एक बात याद रखिएगा, CTET में ये सभी का जो विकल्प होता है वो 80% सही होता है। ठीक, इसमें कोई नहीं, मात्र 20% होता है। इसका क्या होगा, आप लोगों ने बहुत सही जवाब दिया है, इसका जवाब क्या होगा बताइए? आप लोगों ने एकदम सही जवाब दिया है, all of these. All of these होंगे कैसे, आइए उनके बारे में भी जान लेते हैं। रुचि और देखिए प्रश्न, जब कक्षा में जो प्रश्न पूछा जाता है उसका उद्देश्य क्या होता है? आपके अंदर रुचि का जगाना। क्या जगाना? रुचि जगाना। जैसे हमने प्रश्न पूछ दिया कि अच्छा ये बताइए यहाँ क्लास में कितने पंखे लगे हैं, देखते सबसे पहले कौन बताता है। बच्चे क्या होंगे, तुरंत अभी प्रेरित होंगे और उत्सुकता पंखे गिनना शुरू कर देंगे। अच्छा देखें टेबल कितनी लगी है, तो बच्चे टेबल तुरंत गिनेंगे। इससे क्या होगा, इससे दोनों होगी, उनके अंदर रुचि भी आएगी, उत्सुकता भी उत्पन्न होगा और अभिप्रेरणा भी मिलेगा। जो पहले बताएगा उसे इनाम, तो दोनों काम एक साथ हुए। और पूर्व ज्ञान का परीक्षण और ये भी पता चल जाएगा कि क्या हमने जो गिनती पढ़ाया था, जो हमने जोड़ पढ़ाया था, क्या वो बच्चों को समझ में आया। तो इन सभी की पूर्ति हो जाएगी। इसलिए एक अच्छा प्रश्न पूछने का जो प्रमुख उद्देश्य होता है वह इसका डी राइट आंसर होगा, डी इसका सही जवाब होगा। समझ में आया आप लोग को? किसी कोई डाउट, कोई समस्या है तो कमेंट करके हमें बता दें। किसी कोई दिक्कत, कोई समस्या हो तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न क्या कहता है, गणित की वर्तमान एनसीईआरटी, एनसीईआरटी, ERT की पाठ्य पुस्तकों की अनुशंसा को ध्यान में रखकर किस की गई है। ठीक है, किसको की गई है, ध्यान से देखिएगा। विकल्प इसके चार हैं। कह रहा है 2006 में सीबीएसई द्वारा, सीबीएसई द्वारा प्रस्तावित पाठ्यक्रम। ठीक, आगे देखते हैं। 2006 में राज्य बोर्ड द्वारा प्रस्तावित पाठ्यक्रम माने एससीईआरटी द्वारा, या राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 या NCF 2005 या राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी। तो किसको ध्यान में रखकर वर्तमान एनसीईआरटी के पाठ्य पुस्तकों को बनाया गया है? जल्दी से कमेंट दीजिए, जो जो लाइव हो जल्दी जल्दी कमेंट करके बताएं अपना। बस इतने ही लोग लाइव हैं। ये क्या होगा, इसका विकल्प सी इसका राइट आंसर होगा। सी क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं ग्यारह की तरफ। अच्छा जी, बहुत बहुत धन्यवाद, अच्छा लगा आप लोग इतने लोग लाइव हैं। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, NCF 2005 के लक्ष्य कथनानुसार विद्यालयी गणित उस स्थिति में नहीं होता जहां बच्चे होते हैं। ध्यान देखिएगा, नहीं होता जहां बच्चे। जरा प्रश्न का एकदम बढ़िया से जवाब दीजिएगा। प्रश्न नंबर 11 का क्या होगा? चार विकल्प है। आनंद, गणित का आनंद उठाने के लिए सीखते हैं, गणित को अपने दैनिक जीवन के अनुभव के रूप में देखते हैं, अर्थपूर्ण समस्याओं को रखते हैं और हल करते हैं, सूत्र और एल्गोरिथम को कंठस्थ करते हैं। जल्दी से जवाब दीजिएगा, इसका जवाब क्या होगा?
जल्दी जल्दी आप लोग अपने जवाब दीजिएगा। देखिए इसका क्या होगा कि जहां पे मैंने बताया है सूत्र याद करना, कंठस्थ करना, ये सभी NCF 2005 का सीधा सीधा विरोध करते हैं, इसलिए इसका जो उपयुक्त विकल्प होगा वो क्या होगा, डी गलत है, और जो गलत है तो वही सही होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे नहीं पूछा है। क्या पूछा है? नहीं पूछा है। प्रश्न को देखिएगा, नहीं पूछा है, इसलिए कभी कभी प्रश्न में नहीं वगैरह जो आ जाए उसे ध्यान से देखा करिए, नहीं तो फिर हमारे और आपके प्रश्न, अच्छे प्रश्न क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे। देखिए NCF 2005 क्या कहता है, गणित आनंद उठाने के लिए सीखते हैं। देखिए बच्चों क्या करना है, हमें ऐसे पढ़ाना ताकि उनको आनंद की अनुभूति हो, वो उसे सीख सकें। विकल्प पर मायने रखता है, हमारा चारों विकल्प क्या दिया है। फिर गणित को अपने दैनिक जीवन के अनुभव के रूप में देखते हैं, ठीक, अर्थपूर्ण समस्याओं को रखते हैं, हल करते हैं, ये भी सही है। इस प्रकार इसका उत्तर क्या होगा, डी इसका राइट आंसर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 12। मैं उम्मीद करता हूं इस प्रश्न को आप अच्छे से समझेंगे और इसका जवाब भी देंगे। हमारी जो विद्यालयी पाठ्यचर्या होती है, हमारी विद्यालयी पाठ्यचर्या में गणित शिक्षण के स्थान को सुनिश्चित करने के लिए युगल आधार वाक्य है। प्रश्न को एकदम बारीकी से एकदम ध्यान से पढ़िएगा। हमारी विद्यालयी पाठ्यचर्या में गणित शिक्षण के स्थान को सुनिश्चित करने के लिए युगल आधार वाक्य है। कौन सा वाक्य? युगल आधार वाक्य है। क्या है, आइए इस पे हम लोग चर्चा करते हैं और बात भी करते हैं और अपने महत्वपूर्ण तथ्यों को अध्ययन भी करते हैं। तो चलिए एक एक करके इसको देखते हैं। चार विकल्प है। किसी भी प्रकार के प्रत्येक शिक्षार्थी के मस्तिष्क को व्यस्त रखा जाए और जिस प्रकार शिक्षार्थियों के संसाधन को सुदृढ़ बनाया जा सके। फिर आगे है, किस प्रकार विद्यार्थियों को तर्कणा शक्ति में सुधार किया जाए और उसके प्रकार स्थानीय योग्यता को बढ़ाया जाए। किस प्रकार गणित में प्रत्येक विद्यार्थी को निष्पादन को बढ़ाया जाए और किस प्रकार अंतर्राष्ट्रीय ओलंपियाड के लिए मेधावी छात्रों को तैयार किया जाए। गणित की कक्षा को किस प्रकार अधिक क्रियाकलाप उन्मुखी बनाया जाए और किस प्रकार प्रत्येक शिक्षार्थी को प्रकरण में कौशल विकास और एल्गोरिथम का समझ को बढ़ाया जाए। जल्दी से कमेंट करके जवाब दीजिएगा, इसका उत्तर क्या होगा। आइए इस पे मैं आपको पहले छोटी सी कहानी सुनाते हैं, उसके बाद तब हम आगे बढ़ते हैं। मैं एक छोटी सी कहानी सुनाना चाहूँगा ताकि आप इस प्रश्न का जवाब दे सकें। इस प्रश्न के जवाब के लिए हमें एक कहानी सुनाने की जरूरत पड़ सकती है, ठीक है। तो पहले हम कहानी के माध्यम से सुनाएंगे और उम्मीद करते हैं कि आप लोग बताएंगे। जरा कितने लोग लाइव है कमेंट करके बता दें, कितने लोग इस समय इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं।
चलिए देखिएगा, जैसे आप कक्षा में अध्यापक हैं, कक्षा में आप अध्यापक हैं और आप पढ़ा रहे हैं, ध्यान समझिएगा, आप कक्षा के अध्यापक हैं और बच्चों को पढ़ा रहे हैं, मेरी बात को समझिएगा। आपने कोई सवाल बोला, कक्षा में आपके तीस बच्चे हैं, मैं थोड़ा लिख के बताता रहता हूँ। आपकी कक्षा में कुल तीस बच्चे थे, कितने बच्चे थे? तीस बच्चे थे। जब आपने उनको सवाल बोला, उसमें से पांच लड़कों ने झट से सवाल का उत्तर बता दिया, फिर अगले दस लड़कों ने कुछ देर के बाद बताया। अभी तक बीस लड़के प्रश्न में उलझे थे और पांच लड़कों ने कहा सर मुझे सवाल नहीं आता। तो जब ध्यान से देखिएगा, जो लड़के परीक्षा प्रश्न बोलते तुरंत हल कर लिए, देखिए कुछ बच्चे ऐसे थे, पांच बच्चे थे जो परीक्षा का प्रश्न बोलते प्रश्न बोलते ही तुरंत हल कर लिए। अब अगर वो इनके पास बैठे हैं या वो इनके पास बैठे हैं, क्योंकि सीट तो अलग दूर दूर तो होती नहीं, अपने आसपास बैठे रहते हैं, ऐसा तो है नहीं तेज बच्चे आप अलग करेंगे, समाज से शिक्षा पढ़ा रहे हैं आप, तो उस कंडीशन में जब ये बच्चे उस समय दिमाग इनका क्या हो जाएगा, खाली हो जाएगा। जब दिमाग खाली हो जाएगा क्या करेंगे, इसकी पेन निकाल लेंगे, इसकी बूढ़ी खींच लेंगे, इसका कॉपी चुरा लेंगे, इसको गुदगुदी कर देंगे, इसको कान उपाड़ लेंगे। अब देखेंगे ये पांच बच्चे शरारत करना शुरू करते हैं, ध्यान समझिएगा, और ये बच्चे भी लगाने व्यस्त हैं और ये भी लगा चुके हैं और ये तुरंत लगा लिए, तो इनके मन में खुरापात आएगा, वो इनके मन में आएगा, तो ये अपने अगल बगल वाले का और इनका नहीं आ रहा है, तो ये बच्चे और ये बच्चे, ध्यान सुनिएगा, ये बच्चे और ये बच्चे, दोनों बच्चे क्या करेंगे, इन दोनों को परेशान करेंगे। जिनको नहीं आता वो भी परेशान करेगा, जिसको पहले आके वो परेशान करेगा। मतलब जब इनका दिमाग खाली होगा तो ये क्या करेंगे, परेशान करेंगे। ये दो तरह के बच्चे होते हैं, एक या तो मेधावी होते हैं या मंदबुद्धि बालक होते हैं। ठीक, अब ये दोनों बालक क्या करते हैं, एक प्रकार से समस्यात्मक बालक बन जाते हैं। इनके लिए आपको क्या करना चाहिए, गणित शिक्षण में इनके लिए आप क्या व्यवस्था करेंगे, कमेंट करके जवाब दीजिएगा। इनके दिमाग को क्या करेंगे, जैसे इनका दिमाग जैसे खाली होता है ये हरकतें करना शुरू करते हैं, परेशान करना, किसी कॉपी चुरा लेना, किसी की बैग से पेन निकाल लेना। उस दशा में आप क्या करेंगे। और डेली क्लास के लिए आप टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करिएगा, टेलीग्राम ऐप सर्च करिएगा DURGESHSIR, बिना स्पेस के जुड़िएगा E-Learning With Durgesh से। अगर फेसबुक यूजर हैं तो भी आप E-Learning With Durgesh से फेसबुक पे हमारे साथ जुड़ सकते हैं, हमारे फेसबुक पेज पे E-Learning With Durgesh. ठीक है, तो बताइए उस दशा में आप क्या करेंगे। उस सब में नीचे से चलते हैं, यहाँ पे देख रहा है गणित कक्षा में किस प्रकार अधिक क्रियाकलाप उन्मुखी बनाया जाए, यहाँ तक तो सही था। और किस प्रकार प्रत्येक विद्यार्थी, प्रत्येक विद्यार्थी का प्रकरण कौशल में विकास में एल्गोरिदम का समझ को बढ़ाया जाए, तो यहाँ से ये गलत हो गया। जैसे ही एल्गोरिदम आया वैसे ही क्या हो गया, ये गलत हो गया। इसके ऊपर चलते हैं प्रश्न विकल्प नंबर सी पे। सी क्या कह रहा है, किस प्रकार गणित में प्रत्येक विद्यार्थी को निष्पादन को बढ़ाया जाए और किस प्रकार अंतरराष्ट्रीय ओलंपियाड में मेधावी छात्र को तैयार किया। जी नहीं, आप समय से कक्षा की बात करते हैं, आपको सभी प्रकार के विद्यार्थी तैयार करना है, तो विकल्प सी भी गलत। अब कह रहा है किस प्रकार प्रत्येक विद्यार्थी तर्कण में सुधार किया जाए, यहाँ तक तो सही है आपका, और किस प्रकार उनकी स्थानीय योग्यता को बढ़ाया जाए। अब यहाँ पे दो विकल्प है, यहाँ पे पूछा युगल आधार वाक्य, यहाँ पे प्रश्न पूछा है युगल आधार वाक्य क्या होगा, तो युगल आधार वाक्य ये नहीं है। युगल आधार वाक्य क्या है, आइए हम लोग देखते हैं।
वो है कि किस प्रकार विद्यार्थी के मस्तिष्क को व्यस्त रखा जाए। क्या है? किस प्रकार जो विद्यार्थी हैं उनके मस्तिष्क को व्यस्त रखा जाए। इसलिए इसका जो उपयुक्त विकल्प होगा वो क्या होगा? वो विकल्प ए होगा। क्या होगा? ए होगा। एक मिनट रुकिएगा तो। जी हाँ, इसका विकल्प क्या होगा? ए होगा। ए क्यों होगा, इस पे चर्चा करते हैं कि ए ही क्यों होगा। देखिए, किसी भी प्रत्येक विद्यार्थी के मस्तिष्क को व्यस्त रखा जाए। देखिए, इनको भी व्यस्त रखना है, इनको भी व्यस्त रखना है, इनको भी व्यस्त रखना है। तो उस दशा हम क्या करते हैं, अच्छा जिनका उत्तर आ गया पहले आओ हल करो बोर्ड पे कैसे लगेगा, तब तक ये बोर्ड पे हल करते रहते हैं और यहाँ पे इन लोगों को कहा जाता है आप प्रश्न लगाते रहिए और इनसे कहा जाता है आप इस प्रश्न को देखते रहिए। इस प्रकार हम इस तीसों बच्चों को क्या करते हैं, उनके कक्षा में व्यस्त रखते हैं और उनके संसाधनों को और सुदृढ़ बनाया जाए ताकि वह और अपने आप में बेहतर कर सके। तो इस दशा में आप क्या करेंगे, ध्यान समझिएगा, इन पांच बच्चों को कहेंगे आइए बोर्ड पर आप सवाल लगाइए, इनसे कहेंगे आप देखते रहिए और इन लोग से क्या कहेंगे आप अपने कॉपी पे हल करते रहिए। तो इस प्रकार हम सभी के मस्तिष्क क्या कर लेंगे, व्यस्त कर लेंगे। और जब उनके व्यस्त कर लेंगे, यह युगल वाक्य है किसका, हमारी विद्यालयी पाठ्यचर्या ncf 2005 का। ncf 2005 का यह युगल आधार वाक्य है। इसका विकल्प क्या होगा, ए इसका राइट आंसर होगा, ए इसका सही विकल्प होगा। आप लोग जरा कमेंट करके बताइए क्या ये आपको समझ में आया कॉन्सेप्ट जो मैंने बताया। जरा कमेंट करके बताइए कितने लोग को ये समझ में आया। जरा कमेंट करके जल्दी जल्दी बताएं कितने लोग को समझ में आया, क्योंकि ये बहुत मायने रखता है कि मैं पढ़ाऊँ और समझ में आना चाहिए। नहीं पढ़ने से कोई मतलब नहीं है। सिलेक्शन का तात्पर्य तभी होगा जब आप कुछ बेहतर करें, अन्यथा कोई मतलब नहीं है। बस दो लोग को समझ में आया, बस दो ही लोगों को समझ में ही आया है। धन्य है आप लोग। चलिए कोई बात नहीं, ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग का अगर समझ में आ गया तो। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला प्रश्न क्या कर रहा है, थोड़ा सा हम बातें कम करते हैं। अब मेरी आदत बड़ी खराब है क्योंकि मैं चाहता हूँ सिलेक्शन आपका पहले हो। ncf 2005 के अनुसार विद्यालयों में गणित शिक्षा का एक मुख्य उद्देश्य क्या है? जरा ये प्रश्न बहुत ही आसान है। ncf 2005, जरा कमेंट करके आप ncf 2005 का तब तक फुल फॉर्म बताते रहिए। जिनका उत्तर आ जाएगा वो ncf 2005 का उत्तर बताते रहेंगे। आप भी अपने आप में व्यस्त रखें। संख्या संबंधित कौशल का विकास करना, समस्या समाधान कौशल का विकास करना, विश्लेषणात्मक योग्यता का प्रोत्साहित करना, बच्चों में चिंतन प्रक्रिया का गणितीकरण करना। जी हाँ, जल्दी बताइए क्या होगा, जल्दी बताइएगा। नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क सही जवाब। इसमें क्या करेंगे आप, जल्दी से सवाल का जवाब दीजिएगा।
बताइए। देखिए, बच्चों के चिंतन का गणितीकरण कर देंगे, तो जिन्होंने विकल्प बी बताया था उनके जवाब, डी बताया था उनके जवाब सही है। कैसे? देखिए, पहले सारे सारे विकल्प की व्याख्या करते हैं। संख्या संबंधित कौशल का विकास कर दी नहीं, आप कौशल विकास करने नहीं आ रहे हैं, दो हज़ार पांच क्या था, आप सिखाने आ रहे हैं। क्या करने हैं? सिखाने आ रहे हैं, ठीक। इसलिए इसका मुख्य उद्देश्य में से ये इसका उद्देश्य नहीं होगा, ये गलत हुआ। अगला कह रहा है समस्या समाधान कौशल का विकास करना, आपको बस केवल सिखाना है। विश्लेषणात्मक, अभी देखिए प्राथमिक कक्षा के बालकों को ये भी आपको नहीं करना है। इसका उत्तर क्या होगा? डी होगा। अगर बच्चों के चिंतन का प्रक्रिया का अगर गणितीकरण कर दिया जाए तो ये ये भी कर सकते हैं। संख्या संबंधित कौशल का विकास उनका अपने आप हो जाएगा, इसकी वजह से समस्या समाधान भी वो कर लेंगे और इसी की वजह से वो विश्लेषण भी कर लेंगे। मतलब विकल्प डी की वजह से यह तीनों विकल्प सही हो पाएगा। अगर उनके अंदर विकल्प डी वाली भावना विकसित कर दी जाए तो विकल्प ए बी सी को वो अपने आप से कर सकते हैं। तो जरा आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि जो मेरा कहना चाह रहा था वो आपको समझ में आया कि कैसे विकल्प डी ए बी सी का पूरक है। जरा कमेंट करके आप जवाब दीजिएगा। समझ में आ रहा है ना आप लोग को कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं? ठीक है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग का। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है, ध्यान से देखिएगा, प्रश्न नंबर चौदह ही देख लेते हैं हम लोग। ncf 2005 के अनुसार गणित पाठ्यचर्या महत्वाकांक्षी सुसंगत है और यह महत्वपूर्ण गणित पढ़ाती है। यह महत्वाकांक्षी का उद्देश्य क्या है? जल्दी से आप कमेंट करके बताइएगा। देखते हैं सबसे पहले जवाब कौन देता है। आराम से बताइए, कोई जल्दबाजी नहीं है। आप बताइए, प्रश्न नंबर चौदह आपसे हमने पूछा है, आप लोग कमेंट करके जवाब देते रहिएगा। आप जवाब देते रहेंगे, हम आपके जवाब को पढ़ते रहेंगे। और बेहतर लगे तो इसे शेयर कर दीजिएगा अपने सभी साथियों को। ऑनलाइन क्लास भी उपलब्ध है, नोट्स भी उपलब्ध है, उसके लिए आप टेलीग्राम पे जुड़िएगा। टेलीग्राम के लिए मैंने बताया, टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करिएगा, सर्च करिएगा DURGESHSIR बिना स्पेस के, जुड़िएगा E-Learning With Durgesh से। और साथ ही साथ फेसबुक यूजर है तो भी E-Learning With Durgesh से जुड़िएगा, ठीक है। और अगर यहाँ से यहाँ पे क्या क्या चीज़ें हम लोग को सीखनी है उन पे हम लोग थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। क्या रहा है, गणित विद्यालय में गणित शिक्षण का, विद्यालय में गणित शिक्षण के संकीर्ण उद्देश्य को खोजना, ठीक है।
ठीक, फिर आगे देखते हैं हम लोग, विद्यालय में गणित शिक्षण का उच्च उद्देश्य खोजना, गणित समस्याओं को हल करने के एक से अधिक तरीकों का शिक्षण, विविध प्रकार के गणित शिक्षण, अंकगणित, बीजगणित, ज्यामितिक आंकड़ा प्रबंधन। आइए देखते हैं पहले कौन कौन गलत है, कौन कौन सही है, तब हमारे विकल्प आसानी से समझ में आएंगे। ये तो देखिए डी गलत है, क्योंकि NCF 2005 के अनुसार गणित पाठ्यचर्या महत्वाकांक्षी सुसंगत गणित पढ़ाती है। यह महत्वाकांक्षी का अर्थ क्या होगा, यहाँ पे इस महत्वाकांक्षी का अर्थ पूछा है। तो महत्वाकांक्षी का अर्थ जो होगा मैं पहले आपको बता देता हूँ, वो इसका उत्तर बी है। तो जिन्होंने बी बताया था उनके जवाब सही थे, जिन्होंने बी बताया था उनके जवाब सही थे। माने विद्यालय में, विद्यालय में गणित शिक्षण के उच्च उद्देश्यों को खोजना, क्या करना था, विद्यालय में गणित के शिक्षण उच्च उद्देश्य को खोजना। आप यहाँ देखिए विकल्प सी क्या रहा है, गणित की समस्या को हल एक से अधिक तरीका से शिक्षण करना, ये नहीं है। ठीक, कह रहे हैं कि ए विद्यालय में गणित शिक्षण संकीर्ण उद्देश्य, संकीर्ण माने क्या जरूरी है कि प्रत्येक बच्चा के अंदर आप संकीर्ण उद्देश्य खोजे। यहाँ पे महत्वाकांक्षी का मतलब पूछा, ध्यान दीजिएगा प्रश्न में बस एक टाइप पूछा, यहाँ पे महत्वाकांक्षी सुसंगत है, यह महत्वपूर्ण गणित पढ़ाती है, इसका मतलब है कि महत्वाकांक्षी गणित शिक्षण के उच्च उद्देश्य, जब हम उच्च उद्देश्य को पूरा करते हैं तो उनके लिए संकीर्ण खोजना पड़ेगा, उनके लिए हम एक से अधिक तरीकों का प्रयोग करेंगे। तो इसलिए विकल्प बी के अंतर्गत ए और सी दोनों आते हैं। इस प्रकार आपका विकल्प बी इसका राइट आंसर होगा, बी इसका सही जवाब होगा। ठीक, क्यों? क्योंकि बी के अंदर यहाँ पे महत्वाकांक्षी पूछा है, महत्वाकांक्षी उद्देश्य क्या होगा इनका, विद्यालय में गणित उच्च शिक्षण उद्देश्य को खोजता है, उसी के अंतर्गत ए और सी दोनों आएंगे। ठीक है, जैसे मैं पूछूं मेरी क्लास क्यों पढ़ रहे हैं, एक इस आपका उद्देश्य होगा और एक आपका लक्ष्य होगा। उद्देश्य क्या है कि आप पहले टेट परीक्षा पास करें, उसके बाद उद्देश्य की पूर्ति होने के बाद लक्ष्य क्या है आपका, अध्यापक बनना। तो आपका उद्देश्य अलग है, लक्ष्य अलग है। ठीक, आपका उद्देश्य और लक्ष्य अलग अलग है, मेरी बात को समझिएगा, दोनों अलग अलग है। आपका उद्देश्य क्या अभी पढ़ना, लक्ष्य क्या है मास्टर बनना, लेकिन उसके लिए पहली सीढ़ी क्या है, इसको पास करना। तो आपके लिए भी परिणाम, लक्ष्य, एम, उद्देश्य, ये सभी अलग अलग होते हैं। अभी आम बोलचाल भाषा से हम लोग एक ही कहते हैं, लेकिन नहीं, इसमें भी अलग अलग होते हैं। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़े, आप लोग को समझ में आ गया हो तो आगे बढ़ते हैं। अगला है पाठ्यचर्या रूपरेखा में गणित शिक्षण का स्थान के दो महत्वों पर है, क्या क्या है जरा कमेंट करके आप जवाब दीजिएगा, बताइए क्या है। अभी मैंने इसके प्रश्न के बारे में एक जगह पढ़कर बताया था, अगर आप उसको मेरी हर आ, हर एक बात अगर आपके दिमाग में चल रही होगी तो आप इस प्रश्न का जवाब आसानी से दे लेंगे।
चलिए बताइए प्रश्न नंबर पंद्रह, प्रश्न नंबर पंद्रह बताइए, प्रश्न नंबर पंद्रह, गणित कक्षा संज्ञानात्मक परीक्षा विद्यार्थी अंक पुराने सुधारने के लिए अच्छा चुनाव कर सकती है। देखिए ये तो गलत हो गया। प्रत्येक बच्चे के विद्यालय बनाए रखने के लिए गणित क्या कर सकता है, आत्मनिर्भर बनाने की भी गलत है। गणित में शिक्षा प्रत्येक बच्चे में संप्रेषण कौशल कैसे सुधारा जा सकता है और इस विद्यालय के बाद उन्हें रोजगार उपलब्ध कराना, ये भी उद्देश्य नहीं है। अब जो नहीं, जो बचेगा अपने आप वो सही हो जाएगा। डी इसका सही हो जाएगा, डी सही हो जाएगा। उसका कारण भी क्या है कि यहाँ पर हमने देखा गणित शिक्षा प्रत्येक विद्यार्थी के मस्तिष्क को कैसे संलग्न, कैसे व्यस्त रख सकती है और यह विद्यार्थियों की क्षमता को कैसे सुदृढ़ बना सकती है। इसलिए इसका विकल्प क्या होगा, डी इसका राइट आंसर होगा। जितने लोगों ने डी बताया था उनके जवाब सही हैं। ठीक, समझ में आ गया आप लोग को? किसी कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई दिक्कत नहीं है ना? अगला प्रश्न आपके लिए, उच्च प्राथमिक स्तर पर गणित सिखाने का क्या तात्पर्य है? बताइए, उच्च प्राथमिक स्तर पर गणित सिखाने का तात्पर्य क्या है? कमेंट करके बताइएगा, तात्पर्य क्या है, जल्दी से बताइए आप लोग। देखिए, गणित अवधारणाओं, गणित अवधारणाओं की समझ में वृद्धि और उनके अनुप्रयोग से समस्याओं को तर्कसंगत रूप में हल करना। ठीक, ये हो गया। अगले विकल्प की तरफ चले, गणित अवधारणाओं की समझ में वृद्धि और उनके अनुप्रयोगों को हल करना। फिर आगे देखते हैं, केवल समस्याओं को हल करने की तकनीकी सिखाना, ये गलत। नए सा, बहुत सारे नए सूत्र, देखिए सूत्र जहां गया वो भी गलत। अच्छा अच्छा, चलिए, विभिन्न प्रकार गणित समस्याओं को विभिन्न स्मरण करना, याद करना, ये भी गलत। इसका मतलब उत्तर क्या होगा इसका? जी आप लोग के एकदम सही जवाब आ रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है कि आप लोगों ने इतना एक्टिव होकर जवाब दिया और एकदम सही जवाब दिया। इसका मतलब क्या है आप लोगों ने, ये क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। जितने लोगों ने ए बताया था उन सभी के जवाब सही हैं। अगला प्रश्न आपके लिए है, हाँ मैं उम्मीद करता हूँ जवाब आप जरूर देंगे। कक्षा की, अगर यहाँ कक्षा की बात करें तो कक्षा आठ की बात है, यहाँ पे एक टाइप छूट गया है, ये कक्षा आठ की बात है। कक्षा आठ की एनसीईआरटी की एक्सप्लर पुस्तक इस पुस्तक में इसे प्रश्न प्रतिष्ठा कहते हैं, ठीक, में पांचवी इकाई में चतुर्भुजों को समझना और ज्यामिति प्रयोग के अंत में बहुत सारे क्रियाकलाप जैसे चौपड़ की रचना, चीनी पहली रचना इत्यादि दी है। इस प्रकार के कार्यों की उद्देश्यों में एक उद्देश्य सहायता करता है। क्या करता है? कमेंट करके आप जल्दी से जवाब दीजिएगा। इसमें से क्या करता है, अपना जवाब आप हमें कमेंट करके देते रहिएगा और उम्मीद करते हैं आप एकदम सही जवाब देंगे। दृष्टि वाले विद्यार्थियों केवल अपनी विश्लेषणात्मक कला सुधारने में, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे दृष्टि और बिना दृष्टि वाला उत्तर गलत हो जाएगा। कारण ये है कि आप समावेशी कक्षा की बात करते हैं, किसकी? समावेशी। समावेशी में ये विभेदीकरण नहीं हो सकता, इसलिए ए तो गलत है जिन्होंने ए बताया। आगे बढ़ते हैं। सभी विद्यार्थी शिक्षार्थियों को अपनी विभिन्न विधा शैलियों के साथ स्थानिक स्थिति सुधारने में कुछ सही लग रहा है। गतिबोध और विद्यार्थियों को केवल अपने दृश्य विचार कौशल सुधार करने के लिए, ये भी देखिए गलत हो गया। श्रोतागण विद्यार्थियों को केवल अपनी संरचनात्मक कला, ये भी गलत हो गया। देख रहे हैं आप ncf 2005 के आधार पर गलत हो जा रहे हैं। अब जो सही है वो ये हो रहा है कि सभी शिक्षार्थियों को अपनी विधा शैलियों के स्थानिक सुधारने के लिए इनका प्रयोग प्रायः किया जाता है। ठीक, इसलिए इसका विकल्प क्या होगा? बी इसका राइट आंसर होगा कि जितने लोगों ने बी जवाब दिया था वे सभी के जवाब एकदम सही हैं। और काफी अच्छा लगा कि आप लोगों ने अपना सही जवाब हमें दिया और प्रस्तुत भी किया, तो बेहतर है। ईश्वर करे आप लोग इसी तरह से लगे रहें, आप अपना बेस्ट दें। आगे बढ़ें अगले प्रश्न की तरफ। मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि आप लोग जितने लोग हैं वो सभी सेलेक्ट हो जाएं, ताकि परीक्षा बाद जब हमारी आपसे मुलाकात हो तो एक सिलेक्शन आपका हो चुका रहे और हम एक सेलेक्ट भूमिका के रूप में ये चीज़ें अदा करें, काफ़ी अच्छा लगेगा। और मैं चाहूँगा कि आप लोग भी अपना बेस्ट दें और हमारे साथ जुड़े रहें ताकि हम लोग और आगे बेहतर कर सकें। आगे बढ़े, अगला है, ध्यान से देखिएगा, मैं उम्मीद करता हूँ इस तरह के प्रश्न आप समझ रहे होंगे। आप दो पूरक कोण दो अनुपात तीन के अनुपात में है, इनको ज्ञात कीजिए। इनको क्या कीजिए? इनको ज्ञात कीजिए। कक्षा की एनसीईआरटी की पाठ्य पुस्तक के दो प्रश्न का संदर्भ है कि यह निम्न श्रेणी का विचार है क्योंकि स्मरण ज्ञान पर आधारित है, उच्चतम श्रेणी का विचार क्योंकि अपेक्षा करना है कि दी हुई जानकारी चित करने की रचना की जाए, निम्न श्रेणी का विचार क्योंकि इसकी जानकारी प्रत्यक्ष स्थिति में उपयोग करने में है, उच्च श्रेणी का विचार क्योंकि अपेक्षा करता है दी हुई जानकारी की व्याख्या की जाए, उसका विश्लेषण किया जाए, उसको प्रयोग में वंचित किया प्रयोग किया। बताइए इसका क्या होगा?
क्या होगा बताइए आप लोग, सही सभी लोग कमेंट करके जवाब दीजिएगा, आराम से अपने जवाब दीजिए, कोई जल्दबाजी नहीं करना है, किसी भी समस्या को भी नहीं लेना है आपको, बस केवल मन से आपको पढ़ना है बस। चलिए आइए हम इसके बारे में बात करते हैं। पहले हम इसके, अच्छा बी और सी में कंफ्यूज हैं। देखिए जो पूरक कोण की बात होता है यहाँ पे दिया नहीं है, ये कक्षा सात की है, ये कक्षा सात की एनसीईआरटी के पाठ्य पुस्तक का संदर्भ है, इसलिए मैं कहता हूँ एनसीईआरटी पढ़ने के लिए बार बार मैं इसीलिए कहता हूँ ताकि आप वहाँ से सारी चीज़ें पढ़ लें। हाँ देखिए, मैं आपको पहले बता दूं, बहुत सारे लोग कह रहे हैं बी, तो बी पहले नहीं होगा, उसका कारण क्या है? ये उच्चतर श्रेणी का विचार, ये बात तो सही है, लेकिन यहाँ पे ये कह रहा है कि यह उपेक्षा करता दिव्य जानकारी के क्षेत्र की रचना करना है। जी नहीं, इसके बाद भी बहुत सारी चीजें बताता है। क्या बताता है आइए देखिए, किसी ने भी जवाब दे दिया डी, किसी ने डी दिया है, डी जवाब सही है, डी जवाब सही है, क्यों सही है आइए हम उस पर बात करते हैं। उच्चतर श्रेणी का विचार है, ये बात तो सही है, क्योंकि उपेक्षा करता है कि दी हुई जानकारी की व्याख्या की जाए, इसकी व्याख्या की जाए कि दो पूरक कोण दो अनुपात तीन के अनुपात में है, इनका विश्लेषण भी किया जाए तभी ना भाई पता चलेगा, और इसके प्रयोग से वांछित जानकारी को भी प्राप्त किया जाए। तो यह इसका उद्देश्य जो है, यह तीन से चार उद्देश्य इसका है कि पहले तो आप क्या करेंगे, इसकी व्याख्या करेंगे, जो जानकारी दी गई उसकी व्याख्या तो करेंगे, फिर इसकी विश्लेषण भी करेंगे और फिर इससे वांछित जानकारी भी प्राप्त की जाएगी। इस प्रकार दिए गए जो प्रश्न है उसका उत्तर जो होगा वो इसका डी राइट आंसर होगा, डी इसका सही जवाब होगा। तो बताइए कितने लोग को ये समझ में आया, जल्दी से कमेंट करके बताइएगा ये कितने लोग को समझ में आया, सभी को आ गया। अगला जो प्रश्न है वो काफी महत्वपूर्ण है और काफी मजेदार है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस प्रश्न का जवाब जरूर देंगे। जरूर का मतलब जरूर से देंगे। तो यहाँ पे, यहाँ पे मिला हमें क्या कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार गणित का अनुक्रम क्या है। इसमें पहला भाषा से पहले, माने गणित को भाषा से पहले पढ़ना है, फिर यहाँ पे आया भाषा के बाद पढ़ना है, विज्ञान के बाद पढ़ना है, सामाजिक विज्ञान के बाद पढ़ना है, किसके बाद पढ़ना है। आप अपना जवाब कमेंट सेक्शन में दीजिए, कमेंट करके जरूर दीजिएगा। जितने लोग लाइव हैं वो जरूर बता देंगे। और E-Learning With Durgesh से जुड़ने के लिए आप सभी साथी का बहुत बहुत धन्यवाद। आइए इसके बारे में जान लेते हैं। पहले देखिए, पहले क्या पढ़ते हैं, पहले हम लोग को पढ़ना होता है भाषा।
पहले नंबर पे क्या पढ़ते हैं हम लोग? भाषा। भाषा के बाद गणित का ज्ञान करते हैं। ध्यान से देखिएगा, गणित का ज्ञान करते हैं। गणित के ज्ञान के बाद हम विज्ञान पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? विज्ञान पढ़ते हैं। विज्ञान के बाद तब हम सामाजिक विज्ञान पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? तब हम सामाजिक विज्ञान पढ़ते हैं। इसकी स्क्रीनशॉट अपने पास सुरक्षित रखिएगा, यह केवल केवल एनसीईआरटी किताबों में मिलेगी, इसलिए ये इसकी स्क्रीनशॉट आप अपने पास सुरक्षित जरूर रखिएगा। ठीक है, यहाँ पर अगर इसके नंबरिंग करें तो पहले नंबर पे भाषा शिक्षण होता है। देखिए बिना भाषा गणित नहीं सिखाई जा सकती। दूसरे पे हम लोग गणित सिखाते हैं, फिर तीसरे पे हम बच्चों को विज्ञान सिखाते हैं, फिर चौथे पे सामाजिक विज्ञान आता है। ठीक, भाषा शिक्षण कैसी हो? ये मातृभाषा में होनी चाहिए। भाषा शिक्षण भी कैसा होना चाहिए? ये मातृभाषा में होनी चाहिए। और आपकी बहुभाषी कक्षा भी होनी चाहिए, जीवंत कक्षा होनी चाहिए। इसके बारे में हम लोग आगे जब पढ़ेंगे तो इसके बारे में बहुत सारी चीजें जानेंगे। प्रश्न क्या था हमारा कि पाठ्यचर्या में अनुसार गणित का अनुक्रम क्या है? भाषा से पहले? जी नहीं। भाषा के बाद? जी हाँ। इसका विकल्प क्या होगा कि भाषा के बाद हम लोग को क्या पढ़नी है? गणित पढ़नी है, इसलिए इसका उत्तर क्या होगा? बीस का राइट आंसर होगा। जरा हमें कमेंट करके बताएं कितने लोग को यह टॉपिक समझ में आया, और प्रयास करिएगा अपने सभी साथियों को शेयर कर दीजिएगा। और E-Learning With Durgesh से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा, एक बात तुम्हें पहले बताइएगा कि क्या मैं जो पढ़ा रहा हूँ वो आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? सबसे पहला प्रश्न ये होगा कि आपको आना चाहिए, क्योंकि इसलिए मैं हाय हेलो नहीं कर रहा हूँ। मैं आपके लोग कहते हैं सर मेरा नाम लीजिए, जी नहीं, ये सब करके टाइम बर्बाद करना होता है। और हमारा उद्देश्य है मैं एक तरफ से पढ़ाता हुआ चलूंगा, एक तरफ से आप पढ़ते हुए चलिए, ताकि परीक्षा में आप बेहतर परिणाम देकर आइए। और जब परिणाम बेहतर देंगे तो खुद ही हम लोग को बात करने का मौका मिलेगा। आप भी अध्यापक हो जाएंगे, हम लोग भी अध्यापक हो जाएंगे। ठीक, आते हैं अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका क्या है कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा एनसीएफ के अनुसार, एनसीएफ क्योंकि हम लोग एनसीएफ टॉपिक पढ़ रहे हैं, एनसीएफ, एनसीएफ के अनुसार प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षण का निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य नहीं है? नहीं है, ध्यान दीजिएगा, प्रश्न में नहीं है जरूर देखिएगा, नहीं है जरूर से ध्यान से देखिएगा। अब हमें कमेंट करके बताइए इसमें से क्या नहीं होगा। जल्दी से अपने जवाब दीजिएगा, कमेंट सेक्शन में हमें आपके जवाब की प्रतीक्षा रहेगी। बताइए जल्दी से, बताइए क्या होगा, थोड़ा जल्दी जल्दी बताइए भाई साहब।
सबको जल्दी जल्दी बताइए। देखिए आइए यहाँ पे हम लोग देखते हैं। देखिए यहाँ पे पहले हम नीचे से चलते हैं, नीचे से क्यों चलते हैं वो आप समझ जाएंगे भी। कह रहा तर्क संगत विचारों को प्रोत्साहित करना चाहिए। देखिए NCF 2005 ये कहता है, हमने ऊपर पढ़ा भी था कि NCF ए 2005 ये कहता है कि तर्कसंगत विचारों को प्रोत्साहित करना चाहिए। जी हाँ, ये बात तो सही है, प्रोत्साहित करना चाहिए। फिर आगे देखते हैं, समस्या समाधान और समस्या प्रस्तुत करके कौशल को प्रोत्साहित करना चाहिए। देखिए सब इसमें हम लोग अभी देखेंगे, जैसे 2005 कहता है पहले समस्या का प्रस्तुत करेंगे, समस्या का समाधान निकालेंगे, बच्चों को खोजने का परख विकसित करेंगे और हम ये प्रयास करेंगे प्रत्येक बच्चा का दिमाग व्यस्त रहे और वो नई नई चीज़ों को खोजे, तलाशे। यह हमारा और आपका सबसे पहला उद्देश्य होगा। इसका मतलब ये भी सही है। अब कह रहा है गणित बच्चों को जिंदगी में अनुभव का भाग है। देखिए गणित जो है बच्चों के अनुभव का भाग है और हमें ये प्रयास करना है गणित को उनके दैनिक जीवन से जोड़कर पढ़ाना है, तो ये भी सही है। लेकिन यहाँ पूछा कौन सा गलत है, और जो गलत है वही सही होगा, क्योंकि मैं नहीं को तभी गोला कर देता हूं ताकि यह बात आप जानते रहें कि यहाँ पे क्या रहा है गणित में उच्चतर में अमूर्त पढ़ाई की तैयारी करना। देखिए क्या होता है, गणित वैसे तो प्रारंभ जो होती है गणित शिक्षण की अमूर्त से होती है, लेकिन बाद में यह गणित एक मूर्त रूप भी ले लेता है, जिसे हम प्रायः कहते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है, प्राथमिक स्तर गणित, देखिए यहाँ पे प्राथमिक स्तर की बात कर रहा है, यहाँ पे उच्चतर की बात कर दिया, इसीलिए यह विकल्प गलत है और जो गलत है वही सही है। क्यों? कमेंट कर बताइए, जो गलत है वही सही है क्यों? क्यों? क्योंकि यहाँ पे नहीं पूछा, तो ये नहीं वाला ही सही होगा। मेरी बात समझिएगा, नहीं वाला ही सही होगा। अब यहाँ पे एक बात आपको नोट करना है कि जैसे हम लोग बचपन में कैसे पढ़ते हैं, हमें पहले वस्तुएं दिखाई जाती हैं कि ये तीन पेन है और ये दो पेन मिलाकर कितना हो गए, पांच पेन हो गए, ठीक है। तो पहले पेन दिखाई जाती है, चाक दिखाई जाती है, डस्टर दिखाया जाता है, आम की टोकरी बनी होती है, हमारी किताबों में भी होता है। जैसे यहाँ पे बना देगा तीन गोला, चार गोला प्लस तीन गोला, फिर कितना सात गोला, इस तरह से बना होता है ना, इस तरह से बना होता है। तो पहले हम लोग को मूर्त वस्तु दिखाकर ज्ञान कराई जाती है, बाद में वस्तु हटा ली जाती है और ज्ञान क्या बचता है, शेष बचता है। जैसे आप कहते हैं चार और तीन कितना होगा, तो आप क्या करते हैं, पहले की तरह इस तरह से योग करते हैं। पहले क्या करते हैं, योग करते हैं चार और तीन, अब तुरंत कहते हैं चार और तीन सात। माने हमारा जो ज्ञान होता है वो अमूर्त वस्तुओं से शुरू होता है और बाद में अमूर्त वस्तुओं पे खत्म होता है। अब हम जब गणित पढ़ते हैं तो कहते हैं माना यक्स, क्या कहते हैं, माना यक्स। माना यक्स क्या है, यह अमूर्त है। पहले तो मूर्त रहता था, अब क्या हो गया, अमूर्त हो गया। तो जो प्राथमिक कक्षा होती है इसका जो गणितीय ज्ञान होता है ये मूर्त वस्तुओं से प्रारंभ होती है और बाद में अमूर्त वस्तु का रूप ले लेती है। और हम क्या कहते हैं, माना यक्स। आपने सुना होगा गणित में माना यक्स। ये बहुत सारी बातें एक एक करके आगे हम लोग पढ़ते रहेंगे, ठीक है।
हाँ, जो लोग जुड़ते जा रहे हैं मैं उनसे हाय हेलो नहीं करता, क्योंकि मेरी बहुत खास और बुरी आदत है कि मैं पढ़ाई भी फोकस करता हूँ और बाद में हाय हेलो करेंगे, ठीक है। पहले आप सेलेक्ट हो जाइए, फिर हम hi hello welcome to E-Learning With Durgesh, thanks you, क्या नाम है, क्या है, ये सब नहीं, ठीक है। अभी हम लोग केवल पढ़ेंगे, केवल बात आप लोग साथ दिए रहिएगा, हम लोग केवल पढ़ेंगे। अगला प्रश्न कह रहा है, अगर प्रश्न नंबर 21 को देखा जाए तो 21 बेचारा कह रहा है कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा NCF 2005 वर्ष 2016, या 2016, देखिए प्रश्न कहीं गलत तो नहीं हो गया ना, हम्म, नहीं 2005 या गलती 2016 हो गया, इसको 2005 कर लीजिएगा। 2005 के अनुसार प्राथमिक विद्यालयों में गणित पढ़ाने का उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है। अब देखिए मैं इसीलिए आपसे गोला करवाता हूं, पहले नहीं को गोला कर लिया करिए, मतलब नहीं में जो गलत है वही सही होगा। नहीं पूछा है, अब नहीं बताइए जल्दी से कमेंट कर बताइए नहीं में क्या होगा। कह रहा है कि बच्चों के सोच के विचार प्रक्रिया को गणितीय रूप देना, बच्चे के संदर्भ में गणित का वर्णन करना, बच्चों के संदर्भ में गणित का वर्णन करना। फिर आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन दिख रहा है ना, ऑप्शन ए है यहाँ पे, बच्चों को सोच विचार की प्रक्रिया का गणितीय रूप देना, बच्चों के संदर्भ में गणित का वर्णन करना, समस्या समाधान कौशल को बढ़ाना, गणित के उच्चतर में पढ़ाई की तैयारी करना, उच्चतर पढ़ाई की तैयारी करना। इसका उपयुक्त उत्तर क्या होगा? नहीं है पूछा है। जी हाँ, आप लोग एकदम जवाब सही आ रहे हैं, आप लोगों ने एकदम सही जवाब दिया है। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग का। भगवान करे आप लोग इसी तरह आगे बढ़ते रहें और परीक्षा में सिलेक्शन लेकर आएं। और गणित में उच्चतर पढ़ाई की तैयारी करना आप लोगों ने एकदम सही बताया है, यही गलत है और जो गलत है वही सही है, जो गलत है वही सही है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे नहीं पूछा था। क्या पूछा था? नहीं पूछा था। ठीक, NCF की मैंने टॉपिक पढ़ाई है NCF 2005 और इसकी पूरी नोट्स है वो हम आप लोग को उपलब्ध करा देंगे। और हमारे यहाँ पेड क्लास भी चलती है, हम आपको वहाँ से उपलब्ध करा देंगे। गणित शिक्षण की पूरी सीरीज हम आपको उपलब्ध करा देंगे। उसके लिए आप हमारे यहाँ टेलीग्राम से जुड़े रहिएगा। टेलीग्राम पे आप लोग क्या सर्च करना है, DURGESHSIR, बिना स्पेस के D U R G E S H S I R, Durgesh sir search करेंगे, आपके सामने E-Learning With Durgesh आएगा, उसे ज्वाइन कर लेंगे। जैसे ज्वाइन करेंगे आपको वहाँ पे नोट्स, वीडियो लेक्चर, इसके अलावा की सारी क्लासेज आपको प्रतिदिन उपलब्ध होती रहेंगी और आपकी एक बेहतर तैयारी हो जाएगी। आगे बढ़ते हम लोग, बातें कम करना यार तो भूल जाते हैं। यहाँ पे देखेंगे राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 सिफारिश करता है प्राथमिक स्तर पर गणित की शिक्षा का केंद्र होना चाहिए। आपको शायद एक बात मैं बता दूं, आपके लिए महत्वपूर्ण है इसलिए मैं बात कर रहा हूं।
प्रत्येक बार CTET में ncf 2005 से, ncf 2005 से 30 से 35 प्रश्न आते हैं सभी शिक्षण मिलाकर। आपको जानकर हैरानी होगा 30 से 35 प्रश्न अकेले आता है। जिसको यह समझ में आ जाएगा ncf 2005, उसके 30 से 35 प्रश्न आसानी से सही हो जाएंगे। यह प्रश्न क्या होंगे? आसानी से सही हो जाएंगे। अब अगला बताइएगा, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 सिफारिश करता है कि प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षा का केंद्र क्या होना चाहिए। प्रश्न नंबर 22 आप लोग बताइए जल्दी से। देखिए यहाँ पे कह रहा है उच्चतर तैयारी कराना, ये तो होगा नहीं, अभी हम लोगों ने ऊपर ही काटा है। गणित के अमूर्त विचार जानना, देखिए धीरे धीरे क्या है, अमूर्त जानने के साथ मूर्त की तरफ बढ़ेंगे ना, ये तो सहारा होता है। विद्यार्थी को गणित के शिक्षण अंतर्राष्ट्रीय मानदंड अर्जित करना, ये नहीं। अब उत्तर तो आपको पता ही है, क्या इसमें बताएं, आप लोग खुद ही इतना तेज हो गए, मुझे देख के हैरानी हो रही है। यहाँ होगा क्या, ये सी, मतलब कक्षा में देख रहे हैं आप लोग, कक्षा कक्ष में की गई पढ़ाई की विद्यार्थियों की जिंदगी में जोड़ने में सहायता करना। देखिए हमने पढ़ा, पहले बताया, से 2005 कहता है कि बच्चों की पढ़ाई को उसके बाहर की जिंदगी से जोड़ना, माने उसके जो पढ़ाना है आपको, जो सिखाना है वो बाहर की दुनिया से जोड़कर उसे पढ़ाना है, उसे बाहर की दुनिया से जोड़कर सिखाना है। ये आपका सबसे पहला कर्तव्य होगा, ये आपका सबसे पहला उद्देश्य भी होगा। और हम ये चाहेंगे आप इस उद्देश्य की पूर्ति भी हमारे साथ मिलकर करते रहेंगे, और आप जब उद्देश्य की पूर्ति करेंगे तो हम भी तो आपके साथ ही रहेंगे। ठीक, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आगे बढ़े ना, कोई डाउट, कोई समस्या, किसी कोई डाउट, कोई समस्या हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। आगे अगला कह रहा है, प्रश्न नंबर 23 में आते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षण की पाठ्यचर्या की, की अपेक्षा मेल नहीं खाता? नहीं वाला ध्यान दिया करिए, क्योंकि नहीं जो नहीं पढ़ेगा वो गलत हो जाएगा। जी हाँ, ये क्लास हमारी 2 घंटे की होती है। यहाँ पे हमने देखा मेल नहीं खाता। जरा एक बार आप प्रश्न के विकल्प देखकर बताइए क्या है जो इसका मेल नहीं खाता। कह रहा है भिन्न को पूर्ण के अंश के रूप में प्रदर्शित करना, सरल भिन्नों को व्यवस्थित करना। फिर कह रहा है कि आंकड़ों के वर्गीकरण, निरूपण, विश्लेषण तथा निष्कर्ष निकालना, दैनिक जीवन में तार्किक कार्य प्रणाली, गणितीय सोच के बीच संयोजन का विकास करना, मानव परिकलन प्रणाली में संख्या संबंधित संक्रियाओं के करने और भाषा प्रतीक चिन्हों में विकास करना। इसका क्या होगा जो नहीं होगा? नहीं पूछा है, नहीं माने इसमें कौन सा ऐसा विकल्प है जो आपको लग रहा है कि बच्चों को सोच समझ कर नहीं करना पड़ेगा, मतलब उन्हें याद करना पड़ेगा, क्योंकि याद नहीं करना है। बताइए जल्दी से प्रश्न नंबर 23।
और ये आप लोग लाइव पढ़ रहे हैं, ठीक है। वैसे ब्रॉडकास्टिंग कुछ देर के बाद की हो रही है, लेकिन आप लोग ये लाइव पढ़ रहे हैं जी, ये लाइव क्लास चल रही है। फर्क इतना है कि ब्रॉडकास्टिंग कुछ देर के अंतराल पर हो रही है, इसलिए आपके कमेंट के रिप्लाई कुछ ना करना मेरा उद्देश्य भी हो गया है। देखिए यहाँ पे क्या होगा, अवर्गीकृत आंकड़ों का निरूपण, इसलिए इसका उत्तर देखेंगे क्या होगा, ये बी इसका राइट आंसर होगा। बी क्यों होगा, जरा कोई कमेंट करके बताए क्या बी क्यों होगा, क्यों बी होगा। उसका उद्देश्य ये है कि वर्गीकृत आंकड़ों निरूपण करना, विश्लेषण करना, निष्कर्ष निकालना, भैया ये सब काम बच्चों का नहीं है। यहाँ पे प्राथमिक स्तर पूछा है, प्राथमिक स्तर पूछा है। अब प्राथमिक स्तर के बच्चों को कहाँ से होगा बताइए? ये तो इसमें दिए गए विकल्प में से यही मेल नहीं खाता, एकदम मेल नहीं खाता, और जो गलत है वो अलग। प्राथमिक का मतलब होता है कक्षा एक से लेकर पांच तक, एक से लेकर पांच तक के बच्चों को, ठीक, छह से ग्यारह साल, छह से ग्यारह वर्ष के आयु के बच्चों को प्राथमिक स्तर का बालक कहा जाता है, ठीक। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े भी, आप लोग तैयार हैं, आगे बढ़ें। चलिए अगला, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 NCF 2005 के अनुसार विद्यालयों में गणित शिक्षण का संकीर्ण उद्देश्य है। आप कमेंट करके आप हमें जरूर जवाब दीजिएगा, मैं ये चाहूंगा कि आप इसका उद्देश्य जरूर देंगे। आइए देखते हैं क्या क्या है। रैखिक बीजगणितता से संबंधित दैनिक जीवन की समस्याओं को शिक्षण करना, ठीक, तो ये तो गलत हो गया पहले, ये गलत है। संख्यात्मक कौशल का विकास करना, शायद ये सही हो सकता है। आगे देखते हैं, फिर कह रहा है बीज गणित पढ़ाना गलत, परिकलन मापन पढ़ाना ये भी गलत। मतलब इसमें से दिए गए विकल्पों में से एक विकल्प हम आपको कुछ सही लग रहा है, वो कौन सा है? संख्यात्मक कौशल बढ़ाना, क्योंकि प्राथमिक कक्षा में बच्चे अब बीज गणित रेखा गणित तो थोड़ी पढ़ाएंगे आप, इसलिए इसका विकल्प क्या होगा? हमें देखिए दिए गए विकल्प के आधार पर भी प्रश्नों का चयन करना होता है, और हम जान जाएंगे कि धीरे धीरे खुद ही आप तेज हैं। इसका क्या होगा? बी इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़े अगले प्रश्न की तरफ। समझ में आया? किसी को दिक्कत, किसी को कोई दिक्कत, कोई समस्या है या नहीं है? जरा कमेंट करके बताएं, किसी को कोई दिक्कत है, किसी कोई समस्या है? नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तब हम अगला प्रश्न आपके सामने है और दिखाई भी दे रहा होगा, आप देख भी रहे होंगे।
राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर संख्याओं और उन पर संक्रियाओं, मात्राओं का मापन आदि का शिक्षण है। क्या क्या शिक्षण है, आइए देखते हैं। गणित के उच्च उद्देश्य को पूरा करता है, बच्चों में चिंतन प्रक्रिया गणितीकरण के उद्देश्य को पूरा करता है, महत्वपूर्ण गणित शिक्षण के उद्देश्य को पूरा करता है, गणित शिक्षण के संकीर्ण उद्देश्य को पूरा करता है। जल्दी से जवाब दीजिएगा क्या होगा, बताइए। अगर यहाँ पे केवल यह पूछा होता कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या अनुसार प्राथमिक स्तर पर उनका कौन सा उद्देश्य पूरा करता, अगर प्रश्न में केवल यहाँ तक होता स्तर पर, तब हमारा उत्तर विकल्प भी होता। लेकिन यह प्रश्न कह रहा है कि उन संख्याओं पर संक्रियाओं, मात्राओं, मापन आदि का जो शिक्षण होगा वह होगा आपका किस पे, गणित शिक्षण के उच्च उद्देश्यों की पूर्ति करना। वो क्या होगा, गणित शिक्षण के उच्च उद्देश्यों की, संकीर्ण उद्देश्यों को पूरा। जब संकीर्ण उद्देश्य की पूर्ति हो जाएगी तब जो बच्चा उसके चिंतन प्रक्रिया का गणितीकरण पूरा हो जाएगा, तब क्या होगा, उस बच्चे का क्या होगा, गणितीकरण, गणितीकरण का जो उद्देश्य है वो भी क्या हो जाएगा, पूरा हो जाएगा। मान इसकी वजह से यह होगा, क्या होगा, इसकी वजह से यह होगा कि प्रश्न में पूछा है संख्याओं और उन संख्याओं मात्राओं का मापन, मतलब यह बात इसमें पहले बता दिया है, ठीक, इसलिए इसका विकल्प क्या होगा, डी होगा। प्रश्न को एक बार हमें पूरा पुनः पढ़ लीजिएगा, हो सकता है आपको तब बातें आपको समझ में आ जाए। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर माने 6 से 11 वर्ष के बच्चों के लिए संख्याओं और संख्याओं मात्राओं का मापन आदि का शिक्षण गणित शिक्षण के संकीर्ण उद्देश्यों को क्या करता है, पूरा करता है। क्या क्या चीजें, उनकी मात्रा, मापन आदि का जो शिक्षण होता है ये उच्च उद्देश्य को पूरा करता है। किसी को कोई दिक्कत, कोई डाउट बताइए आप लोग। ऐसा लग रहा है हम ही चिल्ला रहे हैं, आप लोग एकदम चुप हैं। कहाँ है भैया साहब, ऐसा कहाँ ही कर रहे हैं आप लोग? हम्म, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है हस्तपरक, प्रतिमान, स्थिर चित्र, लिखित प्रतीक, मौखिक और लिखित भाषा वास्तविक संसार की स्थितियाँ अथवा संदर्भ को दर्शाने के पाँच तरीके हैं। कितने तरीके हैं? पाँच तरीके हैं। आइए इनके बारे में जानते हैं। ज्यामिति प्रमाण, गणित की पाठ्यचर्या, गणितीय शब्द भंडार, गणितीय चिंतन एवं विकार। अब बताइए इसका क्या होगा? जो हस्तपरक होता है, जो हाथ से काम बच्चे बनाते हैं, स्थिर चित्र का प्रतीक मौखिक रूप से बताते हैं, लिखित भाषा में आती संसार स्थिति अथवा संदर्भ को दर्शाने के ये पांच तरीके हैं, वो क्या हैं? इसका मतलब ये है कि ये सब बताते हैं बच्चे क्या सोच रहे हैं। ये क्या बताता है? बच्चों की सोच बताता है। क्या बता रहा है? बच्चों की सोच, बच्चे क्या सोचते हैं। हस्तपरक प्रतिमान में कुछ बच्चे होते हैं हाथ से बढ़िया बनाते हैं, लिखते हैं बढ़िया, कुछ चित्र बढ़िया बनाते हैं, कुछ डायग्राम उनके जो लिखित चित्र होते हैं उनको बढ़िया से प्रदर्शित कर पाते हैं, कुछ से गणित की भाषा को बता पाते हैं, कुछ वास्तविक संसार की जो भाषा कल्प होती है वो भी गणित के माध्यम से बता लेते हैं। तो ये क्या है? क्या उनकी ज्यामिति, ज्यामिति प्रमाण तो केवल बीजी गणित के अंतर्गत आता है। इसका मतलब जो आप लोग ज्यामिति प्रमाण बता रहे हैं ये तो गलत हो गया, यहाँ पे सेटेबल होगा ही नहीं। अब आगे आते हैं गणित की पाठ्यचर्या, ये भी देखते हैं। फिर यहाँ पे देखते हैं हम लोग तो पता चला गणित में चिंतन और विकार। गणित में क्या हो रहा है? चिंतन और विकार हो रहा है, तभी तो कर पा रहे हैं। जब तक वो चिंतन नहीं करेंगे उनके अंदर गणित विकार नहीं होगा तो कैसे बना लेंगे। देखिए आप एक कक्षा में अगर यहाँ पे तीस बच्चे बेचारे हैं, तीसों अलग अलग किस्म के होते हैं, तीसों क्या होते हैं? अलग अलग तरह के होते हैं, सब में एक ही तरह की विचारधारा नहीं, जरूरी नहीं सब गणित को सवाल ही लगा ले, ठीक है, जरूरी नहीं गणित का सवाल ही लगा ले। कुछ लोग ऐसे होते हैं गणित बढ़िया से मुजबानी सवाल बताते हैं, लिख कर नहीं स्पष्ट कर पाते, कुछ लोग सोचते अच्छा है, कुछ लोग डायग्राम अच्छा बना पाते हैं, तो बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? डी होगा, गणित चिंतन एवं विचार। ठीक है, किसी कोई दिक्कत कोई समस्या बताइए आप लोग, भैया आप लोग नहीं बताएंगे तो कौन बताएगा? हाँ, अगला प्रश्न देखिए आपका है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 में एक शब्द है, क्या है ये देख लेते हैं, शब्द है गणित की लंबी आकृति। शब्द का नमूना है गणित की लंबी आकृति। संकेत करती, क्या संकेत करती है जरा बताइए, बताइए क्या संकेत करती है? चुनौतीपूर्ण समस्याओं को हल करना, क्या होगा? समस्याओं को हल करना, ये नहीं हो, गणित खेलों का सृजन करना, हस्त सिद्ध अनुभव करना। अच्छा सब लोग, हाँ हाँ चलिए आप लोगों ने सही बताया है। इसका उद्देश्य क्या होगा? एक संकल्पना पर दूसरी संकल्पना बनाना, एक संकल्पना पर दूसरी संकल्पना क्या करना, बनाना। क्योंकि गणित की जो लंबी आकृति होती है संकेत करता है एक संकल्पना पर दूसरी संकल्पना का बनाना, एक आकृति पर दूसरी आकृति, दूसरी आकृति पर लंबी, मतलब जो लंबी आकृति होती है वो एक के बाद एक संकल्पना पर दूसरी संकल्पना का बनाना या उसका निर्माण करना होता है। ठीक, दर्द होने लगता बैठ के पढ़ाते पढ़ाते। ठीक है, यहाँ से कोई दिक्कत, किसी कोई समस्या नहीं है ना? आगे बढ़े, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार एनसी, अच्छा ये तो ncf 2005 के अनुसार गणित शिक्षा का मुख्य उद्देश्य बच्चों में गणितीकरण की क्षमता का विकास करना है। स्कूली गणित सीमित लक्ष्य है लाभप्रद क्षमताओं का विकास करना। ठीक है, अब आइए इसके बारे में बताइए। विकल्प है, यहाँ गणितीकरण बच्चों की किस क्षमता के विकास की ओर संकेत करता है? चार विकल्प है, चार विकल्प आप पढ़िए, उसका जवाब दीजिए। पूर्व धारणाओं, उनके तार्किक निष्कर्ष का अनुशीलन और उनके अमूर्तन का संचलन करने के लिए गणित रूप से चिंतन और तर्क बच्चों के संसाधनों का विकास करेंगे। वर्गमूल घनमूल निकालने सहित सभी संख्याओं संक्रियाओं को प्रभावी निष्पादन की, स्वतंत्र रूप से ज्यामितीय प्रमेयों का निरूपण पर उसका सत्यापन करने की, शब्द समस्याओं को रेखीय समीकरण से अनुबंधित करने की। सबसे पहले जवाब कौन देगा? आप बस इतना माना करिए कि ncf 2005 कहता है कि प्राथमिक कक्षा के बच्चों को सिखाना है, पढ़ाना नहीं है। पहले सब लोग जवाब देंगे कमेंट करके, तभी हम बताएंगे। आपके पास 20 सेकंड है, 20 सेकंड है, जवाब दीजिए 20 सेकंड में। तब तक आप इसे शेयर भी कर सकते हैं अपने साथियों को, और टेलीग्राम पे जुड़े रहने के लिए DURGESHSIR सर्च करिएगा। नोट्स भी उपलब्ध है आपके लिए, ऑनलाइन_क्लास नोट्स सभी चीज़ें उपलब्ध हैं। बताइए क्या होगा?
आइए एक तरफ से देखते हैं एक एक विकल्प है। सब समस्याओं को रैखिक समीकरण पर अनुदित करना यह भी नहीं होगा प्राथमिक कक्षा के बालक के लिए। स्वतंत्र रूप से ज्यामिति प्रमेय, देखिए प्रमेय भी नहीं होगा। घनमूल और वर्गमूल ये भी नहीं होगा आपके सिलेबस में नहीं है, ये भी नहीं होगा। अब जो बचा इसका मतलब यही सही है। पूर्ण धारणाओं, बिना पूर्ण धारणा के बच्चा नहीं हो पाएगा। उसके तार्किक निष्कर्ष का अनुशीलन करना, अमूर्तन का संचलन करने के लिए गणितीय रूप में चिंतन, तर्क के बच्चों के संसाधनों को विकास करना, इसलिए इसका जो उपयुक्त उत्तर होगा वो क्या होगा? ए इसका राइट आंसर होगा। ए क्या होगा? इसका राइट आंसर ए इसका सही जवाब होगा। किसी कोई दिक्कत कोई समस्या है तो आप हमें जरूर कमेंट करके बताइए, ताकि हम इसे और बेहतर तरीके से समझ सके, समझा सके, अपनी बातों को आपके सामने स्पष्ट तरीके से रख सके। जितने लोग लाइव हैं पहले हमें वो कमेंट करके बताएँ, क्या यह टॉपिक आपको समझ में आया, यह टॉपिक नहीं आया, नहीं आया तो क्यों आया और आया तो क्यों आया, ये सारी बातें आप कमेंट करके आप हमें बता सकते हैं। बताइए। आइए तब आगे बढ़ते हैं, शायद आपके लिए काम हो जाइए। एक अच्छी पाठ्य पुस्तक की विशेषता क्या होती है? एक अच्छी पाठ्य पुस्तक की विशेषता क्या होती है? एक अच्छी किताब की क्या विशेषता होती है? खासकर गणित की बात हो रही है। गणित की किताब कैसा अच्छा होगा आपके लिए बताइए, कैसा अच्छा होगा? हम लोग तो कहेंगे एकदम सरल हो ना, यही नहीं कहेंगे। देखिएगा इसमें कठोर अभ्यास देने के लिए सारे अभ्यास हों, कठोर अभ्यास देने के लिए, कठोर अभ्यास देने के लिए सारे अभ्यास हों, कठोर अभ्यास देने के लिए बहुत सारे अभ्यास हों। स्थितियों के माध्यम से सभी संकल्पनाओं का परिचय दिया जाता हो, केवल हल किए गए अभ्यास शामिल किए गए हों। यहाँ पे आपके सामने और उन्हें मोटी और भारी होना आवश्यक है। पहली बात देखिए, किताबें मोटी नहीं होनी चाहिए, माने द नहीं होगा। द कहाँ कहाँ है? यहाँ ये गलत है, ये गलत है, माने ए और सी गलत है। बी हो सकता है, अ हो सकता है। आइए देखते हैं, अ ब है और अ स है। हमें क्या देखते हैं, अ है, इनमें कठोर अभ्यास देने के लिए सारे अभ्यास हों। ब कह रहा है स्थितियों के माध्यम संकल्पनाओं का परिचय दिया जा सकता है। स कह रहा है केवल हल किए गए अभ्यास शामिल है, हल किए होंगे तो भी नहीं होगा, इसका मतलब सी भी नहीं होगा। जब सी नहीं होगा बचा अ और ब, क्या होगा? अ और ब होगा। और ब का मतलब यहाँ दिया गया उत्तर क्या है, गलत टाइप हो गया, जहाँ पे सी होना चाहिए तो वहाँ बी है, जहाँ बी होना चाहिए था वहाँ सी है। ठीक है, कोई दिक्कत किसी को?
बताइए कोई दिक्कत, कोई समस्या? आगे बढ़े, अगले प्रश्न की तरफ चलें। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 में यह उल्लेख किया गया है कि गणित शिक्षण महत्वाकांक्षी, सुसंगत और महत्वपूर्ण होना चाहिए। यहाँ महत्वाकांक्षी से क्या तात्पर्य? कुछ देर पहले महत्वाकांक्षी भी मिला था। महत्वाकांक्षी से क्या तात्पर्य है, किसकी उपलब्धि की बात कर रहा है? जल्दी से कमेंट करके बताइए कि यहाँ महत्वाकांक्षी का उद्देश्य क्या है। यह प्रश्न आ चुका है, यह प्रश्न भी कुछ देर पहले हम लोगों ने पढ़ा था, और ना हो तो हम आपको दिखा देते हैं कि आपने पढ़ा है या नहीं। उत्तर दे लीजिए, फिर हम आपको दिखा रहे हैं महत्वाकांक्षी हम लोगों ने पढ़ा है कि नहीं। देखिए यहाँ पे पढ़ा है प्रश्न नंबर चौदह, NCF 2005 के अनुसार गणित पाठ्यक्रम महत्वाकांक्षी, सुसंगत है और यह महत्वपूर्ण गणित पढ़ाती है। देखिए यहाँ पे महत्वाकांक्षी था, ठीक वही महत्वाकांक्षी यहाँ आया है प्रश्न नंबर तीस में। तो यहाँ पे क्या होगा, उसके हिसाब से अगर देखेंगे तो डी होगा। वहां पे हम लोगों ने देखा है, पढ़ा है, गणित के उच्च उद्देश्यों को पूर्ण करना। ठीक है, कोई दिक्कत, किसी को कोई समस्या नहीं है? आगे बढ़े अब, कोई समस्या, कोई दिक्कत हो तो भैया पूछ सकते हैं आप, बिना रोक टोक के आप पूछ सकते हैं। आगे बढ़े। जी हाँ, ऑनलाइन क्लास नोट्स सब कुछ यहाँ उपलब्ध है, इसके लिए एकदम परेशान न रहिएगा। टेलीग्राम पे जुड़िएगा, वहाँ पे सभी नोटिफिकेशन आपको उपलब्ध कर दी जाएंगी। यहाँ पे है राष्ट्रीय पाठ्यक्रम की रूपरेखा, राष्ट्रीय पाठ्यक्रम की रूपरेखा 2005 बल देती है। किस पर बल देती है, जरा कमेंट करके बताइएगा। रूपरेखा किस पर बल देती है? गणित चयनित विद्यार्थियों को पढ़ाया जाए। गणित में सफलता प्रत्येक बच्चों के लिए आवश्यक है। शिक्षार्थियों को तार्किक गणित योग्यता के लिए उनके लिए परीक्षा होनी चाहिए। निम्न उपलब्धियों के लिए गणित पाठ्यचर्या अलग होना चाहिए। क्या होगा बताइए। आप लोग के एकदम जवाब सही आ रहे हैं, इसलिए इसको डिफाइन करने से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि आप सभी लोग जवाब सही दे रहे हैं, इसका मतलब सबको पता है। गणित में सफलता प्रत्येक बच्चों के लिए आवश्यक है।
ठीक है, गणित में चयनित अभ्यर्थियों को पढ़ाया जाए, ये तो गलत हो रहा है। जैसे यहाँ पे अगर हम लोग देखें ये तो गलत। फिर क्या रहा है, शिक्षा तार्किक गणितीय योग्यता पर उनकी परीक्षा होनी चाहिए, ये भी गलत। उपलब्धताओं को गणित पाठ्यचर्या से अलग हो, ये भी गलत। इसका उपयुक्त विकल्प क्या होगा? सी इसका राइट आंसर है। सी इसका क्या है? सही जवाब है। अगला प्रश्न पढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 अधिगम के रचनावादी उपागम पर बल देती है, क्योंकि वह किस पर केंद्रित है? शिक्षक द्वारा प्रभावी व्याख्या के अनुदेशन पर, परिभाषाओं सूत्रों को याद करने पर, नियमित गृह कार्य जमा करने पर, शिक्षार्थियों के शामिल किए शिक्षार्थियों की सक्रिय भागीदारिता पर। कमेंट करके आप बत्तीस का जवाब दीजिएगा। बताइए कौन जवाब देता है जल्दी जल्दी। आप लोग थोड़ा सा तेजी से जवाब दीजिएगा। अच्छा बताइए, समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? जो हम लोग पढ़ रहे हैं वो कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है? एक कॉन्सेप्ट क्लियर होना जरूरी है हम लोग के लिए। अगर कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर हुआ तो फिर मतलब ही नहीं रह जाएगा। देखिए यहाँ पे हम लोगों ने क्या देखा कि इसका उत्तर जो होगा, पहले क्या क्या नहीं हो सकता। शिक्षक द्वारा प्रभावी व्याख्या और अनुदेशन, ये प्राथमिक कक्षा के लिए नहीं होगा। परिभाषा याद करना, मैंने पहले बताया, ये जहां आएगा गलत कर दीजिएगा। नियमित गृह कार्य जमा करना, ये भी गलत है। इसका जो उपयुक्त उत्तर होगा वह होगा गतिविधियों में शामिल, गतिविधियों में शामिल करते हुए शिक्षार्थियों की सक्रिय भागीदारिता। इसका विकल्प क्या होगा? डी इसका राइट आंसर होगा। डी क्या होगा? इसका सही जवाब होगा। डी क्या होगा? इसका सही जवाब। ठीक है, किसी कोई दिक्कत, कोई समस्या नहीं है? आगे बढ़े तब, आगे बढ़े, अगले प्रश्न की तरफ चल रहे हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, ध्यान से देखते हैं हम लोग। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 मानती है गणित चिंतन और तर्कणा एक तरीका शामिल होता है। इस दृष्टिकोण को किसके द्वारा प्राप्त किया जा सकता है? राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 मानती है कि गणित में चिंतन और तर्कणा का एक तरीका शामिल होता है। इस दृष्टिकोण को किसके द्वारा प्राप्त किया जा सकता है? कमेंट करके बताइएगा। विकल्प ए, खोजबीन उपागम का प्रयोग करना, हस्तचालकों का प्रयोग करना, संकल्पनाओं को वास्तविक जीवन में जोड़ना, विद्यार्थियों से चर्चा को शामिल करना, गणित के सभी पाठ्य पुस्तकों को पुनर्लेखन करना, विद्यार्थियों के बहुत सारे सवाल कार्यपत्रक देना, विद्यार्थियों को विशेष कोचिंग देना। बताइए प्रश्न नंबर तैंतीस का विकल्प क्या होगा?
बताइए आप लोग, बस इतने लोग जवाब देंगे और लोग जवाब नहीं देंगे। चलिए हमें क्या, हम बताते हैं भाई, आप जवाब नहीं देंगे तो। नीचे चलते हैं ऊपर की तरफ। विशेष कोचिंग देना ये तो गलत, ये गलत हो जाएगा। ऊपर चलते हैं। विद्यार्थियों को बहुत सारे सवाल कार्यपत्रक देना, ये भी गलत। गणित के सभी पाठ्य पुस्तकों का पुनर्लेखन कराना, ये भी गलत है। दो बच्चा वो क्या होगा, सही होगा। उनके अंदर खोजबीन का उपागम विकसित कराना, हस्त चालकों का प्रयोग करना, संकल्पनाओं का वास्तविक जीवन में जोड़ना, ये विद्यार्थियों पे इस बात पे चर्चा करना चाहिए। इस प्रकार प्रश्न नंबर जो तैंतीस है, इसका जो विकल्प होगा वो उसका ए सही आंसर होगा। ठीक है, किसी कोई दिक्कत कोई समस्या हो तो आप पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत कोई समस्या हो आप बेधड़क होकर निसंकोच E-Learning With Durgesh पे आप अपने सवाल पूछ सकते हैं, आप पूरी तरह से स्वतंत्र हैं। आगे बढ़े, तब आगे देखिएगा। ncf 2005 का मानना है कि गणित में सोचने और तर्क का एक निश्चित तरीका निहित होता है। नीचे दिए गए कथन में से उपयुक्त सिद्धांत का पालन नहीं करता। देखिए नहीं का ध्यान दीजिएगा, कौन सा पालन नहीं करता। मैं उम्मीद करता हूं इसका जवाब आप तुरंत बता लेंगे बिना पेन उठाए। आंकिक प्रश्नों को हल करने के लिए विद्यार्थियों को निर्धारित सूत्र बताना, सूत्र बताना। फिर पाठ्य पुस्तक में प्रस्तुत सामग्रियों को लिखने का तरीका। फिर अगला है कक्षा के लिए चुने गए क्रियाकलाप एवं अभ्यास कार्य करना, उसे पढ़ाने की विधि। इसका क्या सही होगा, कौन सा तरीका सही नहीं है ncf 2005 के आधार पर, कौन सा गलत है इसमें बताइए। ए देखिए, जहां पे याद करना सूत्र वाला आ जाए वो सब पहले गलत हो जाता है। मैंने आपको कई बार बताया ये गलत है और जो गलत है वही सही है, क्योंकि यहाँ पे नहीं पूछा है। क्या पूछा है? नहीं पूछा है। ये बताइए कितने लोग हैं लाइव जिनको समझ में आया है। हम बात नहीं कर रहे हैं, आपका रिप्लाई नहीं कर रहे हैं, तो इसका ये मतलब नहीं है कि हम आपके कमेंट नहीं देख रहे हैं, हम उनको भी देख रहे हैं और आपकी ज़रूरत पड़ने पे जवाब भी देंगे आपके सवाल का। हाँ, नोट्स के लिए आपको ऑनलाइन क्लास से जुड़े रहना होगा। अन्य किसी समस्या के लिए हमसे जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं, E-Learning With Durgesh, Instagram, Twitter. आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
अगला प्रश्न है आपके सामने, एनसीईआरटी की कक्षा की गणित की पाठ्यपुस्तक के पाठों को इस तरह से शीर्षक है, आपने देखा होगा, कबाड़ी वाला, भोपाल की सैर, दुनिया कुछ ऐसी दिखती है, यह परिवर्तन किया गया है किस लिए? चार विकल्प है, चारों का जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। आपके पास 20 सेकंड का समय है, जवाब दीजिए। क्या आप लोग इसे शेयर करेंगे अपने साथियों को? क्या आप अन्य जगह बताएंगे? बताइए। चलिए देखते हैं इसमें क्या है। आप लोगों ने एकदम सही बताया। देखिए प्राय किताबों में देखते हैं कबाड़ी वाला, जैसा बच्चे नाम सुने रहते हैं, भोपाल की सैर, जैसे हम जौनपुर से हैं तो जौनपुर की सैर, दुनिया कुछ ऐसी दिखती है, सभी परिवर्तन किया गया। इसका उद्देश्य है आपका एकमात्र कि उनके दैनिक जीवन, उनके दैनिक जीवन में जोड़ते हुए उन्हें रोचक बनाने के लिए क्या करना है, दैनिक जीवन को जोड़ते हुए उन्हें रोचक बनाने के लिए, इसलिए उन्होंने विकल्प डी लगाया है। उनके जवाब क्या है, सही है। जवाब क्या है, पूरी तरह से सही है। कोई समस्या किसी को, कोई दिक्कत दिक्कत हो कमेंट करके बता सकते हैं, कमेंट करके पूछ सकते हैं। ठीक है, डी सही है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है आपके सामने, थोड़ा प्रश्न काफी बड़ा है, उम्मीद करता हूं आप इसे आराम से पढ़ेंगे और हल कर लेंगे। बच्चों के पर्यावरण में जो वस्तुएं लुढ़कती हैं, फिसलती हैं, वह उन पर कक्षा में चर्चा शुरू करें। बच्चों को उनके आकार देखने और समझने में कैसे कुछ वस्तुएं लुढ़कती हैं, कुछ फिसलती हैं, सहायता करो। स्रोत गणित का जादू एनसीईआरटी, ठीक, ये एनसीईआरटी का है। एनसीईआरटी कक्षा में पाठ्य पुस्तक को इस तरह से सुझाव या समझने में शिक्षक की सहायता करते हैं। क्या करते हैं, कमेंट करके जवाब दीजिए, बताइए। चर्चाएं बहुविधि परिक्षेपों कक्षा में स्थान देती हैं। चर्चा करना गणित की कक्षा के लिए सर्वश्रेष्ठ युक्ति है। आसपास की चीजों के बारे में बच्चों का ध्यान आकर्षित करना। निर्देशन संपूर्ण विद्यार्थी संकल्पनाओं को बेहतर तरीके से समझने में सहायता करती है। जल्दी से कमेंट करके बताइए क्या होगा।
क्या होगा? जवाब दीजिए आप लोग। इसका विकल्प आप लोग ने एकदम सही बताया है। देखिए यहाँ पे दिया गया निर्देश संपूर्ण चर्चा विद्यार्थी संकल्पनाओं के तरीकों समझने में। देखिए जैसे यहाँ पे दिया गया है, हम देख भी पा रहे हैं कि बच्चों में पर्यावरण जो वस्तु लुढ़कती हैं, फिसलती हैं, उन पर कक्षा में चर्चा कर सकते हैं। बच्चों को उनके आकार देखने में और समझने में कैसे कुछ वस्तुएं लुढ़कती हैं, कुछ फिसलती हैं, सहायता करती हैं। कैसे करती हैं इनके बारे में देखें। ये स्रोत कहाँ से है? एनसीईआरटी से मिला है। वो ये करती हैं निर्देशन में संपूर्ण चर्चा विद्यार्थी संकल्पनाओं को बेहतर तरीके से समझने में सहायता करती है। इसलिए इसका उत्तर क्या होगा? डी इसका राइट आंसर होगा, डी इसका सही जवाब होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है आपके सामने, अमूर्त गणित, अमूर्त गणित अधिगम का, अमूर्त गणित के अधिगम का प्रथम चरण प्रारंभ होता है। जल्दी से बताइए क्या होगा? प्राथमिक स्तर पर, माध्यमिक स्तर पर, उच्चतर माध्यमिक में, इसमें से कोई नहीं। क्या होगा? अच्छी बताइए, गणित में सोचने की क्षमता का विकास कब से शुरू होता है? अमूर्त गणित के अधिगम मूर्त से तो शुरू करते हैं और बाद में वस्तु हटा लेते हैं। वस्तु कब हटाते हैं? एक में, दो में, तीन में, चार में, पांच में, कब? भैया अमूर्त की बात कर रहा है, बताइए भैया जी, बात को समझिए आप लोग, क्या होगा। देखिए अमूर्त गणित की बात कर रहा है। अमूर्त गणित की अगर हम बात करें, अगर अमूर्त गणित की, तो यहाँ पे आप लोग को देखने और जानने योग्य दोनों बातें मैं आपको बता दूं पहले कि जैसे कक्षा दो में बच्चों से हम कहते हैं, अगर मोहन के पास, मोहन के पास पांच आम थे, पांच आम थे और उसने सोहन को तीन आम दे दिए, सोहन को तीन आम दे दिए, तो कितने आम बचे? क्या मोहन और सोहन के पास उस समय आम थे? नहीं थे। उन्होंने क्या किया? चिंतन किया कि हमारे पास पांच थे, उन्होंने विचार किया, तीन चले गए तो कितने बचे? दो बचे। तो कैसे पता चला? क्या उन्हें आम दिया गया था या उनका अमूर्त चिंतन किया? विकास मूर्त से होता है, लेकिन उसकी शुरुआत जो होती है, चरण वो कैसे होती है? अमूर्त से होती है। जैसे सोहन के पास बीस रुपए था, उसने पांच रुपए मोहन को दे दिया, अब सोहन के पास कितने बचे? तो क्या सोहन के पास पैसे थे? नहीं थे। कैसे किया वो? इसलिए इसका विकल्प क्या होगा? क्या होगा? ए सही होगा। ठीक, प्राथमिक स्तर पर। ठीक है, कॉन्सेप्ट क्लियर। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है प्रश्न नंबर अड़तीस। ये क्या कह रहा है? ncf 2005 बल देता है। किस पर बल देता है? जरा कमेंट करके जवाब दीजिएगा। ncf 2005 किस पे बल देता है? ncf 2005 किस पर बल देता है? रटने पे कभी बल नहीं देता, मैंने बताया है। याद करने पे नहीं, सवाल हल करने पे नहीं, करके सीखनो। हाँ, अभी आपने सही बताया, करके सीखने पर बल देता है। इसे बल देता है, करके सीखने पर बल देता है। ठीक है, अब जरा बताइए, अगला है आपके सामने, यहाँ इसको देख लिया आपने, आगे बढ़े आप, कोई दिक्कत कोई समस्या यहाँ से कोई दिक्कत नहीं ना? चलिए यहाँ पे बताइए, इसको हल करिए फिर आगे बढ़े। प्रश्न नंबर उनतालीस कैसे हो? ncf 2005 के अनुसार गणित शिक्षण कैसा होना चाहिए? बाल केंद्रित, शिक्षक केंद्रित, पाठ्यपुस्तक। पाठ्यपुस्तक केंद्रित होनी चाहिए? नहीं। शिक्षक केंद्रित नहीं। किताबें कैसी होती हैं? बाल केंद्रित। इसलिए इसका उत्तर क्या होगा? ए इसका राइट आंसर होगा। इसका क्या होगा? सही जवाब। ठीक, कोई दिक्कत, किसी कोई समस्या बताइए? कोई दिक्कत नहीं है ना? कोई समस्या? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है, यहाँ पे थोड़ा सा समझाएंगे आप लोग को, इस आयु वर्ग के बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार एक मौलिक अधिकार है।
शिक्षा का अधिकार एक मौलिक अधिकार है। यहाँ पे मैं आपको बहुत सारी बातें बताना चाह रहा हूँ, क्या आप लोग जानना चाहेंगे इसके बारे में? इच्छा से चौदह वर्ष तक का जो कॉन्सेप्ट है इसके बारे में, ये कॉन्सेप्ट पहली बार कब आया, कैसे आया, क्योंकि यह इसके साथ साथ आपके सभी सब्जेक्टों में यहाँ से प्रायः परीक्षा में प्रश्न आए हैं। अगर आप लगातार पढ़ रहे होंगे, पेपर प्रीवियस ईयर पढ़ा होगा, आपको समझ में आ जाएगा कैसे कैसे यहाँ से प्रश्न आते हैं। देखिएगा, मैं यहाँ पे इस बात को थोड़ा सा स्पष्ट कर दूँ। यहाँ पे जो ये आया हुआ था शिक्षा का अधिकार, कानूनी अधिकार, ये आया था छियासीवें संविधान संशोधन के समय। कब आया था? छियासीवें संविधान संशोधन। कब आया था? छियासीवें संविधान संशोधन शोधन 2002 में। ये तीन जगह जोड़ा गया था। कहाँ कहाँ जोड़ा गया था पता है आपको? पहला मूल अधिकार या मौलिक अधिकार लिख देते हैं, मौलिक मौलिक अधिकार। दूसरा नीति निर्देशन सिद्धांत, तत्व या सिद्धांत। फिर तीसरा मूल कर्तव्य। इन सब के अलग अलग भाग हैं। देखिए, एक तरफ भाग लिख रहा हूं, एक तरफ इनके अनुच्छेद। ये भाग तीन में था, किसमें था? ये किसमें था भाग? ये किसमें था भाग? ये भाग तीन में था, ये भाग चार में, भाग चार ए में। अब अनुच्छेद इनके देख लेते हैं। अनुच्छेद, मौलिक अधिकार अनुच्छेद ये था इक्कीस ए में। ये नीति से सिद्धांत जो था, नीति से जो सिद्धांत था, इनका भाग, इनका अगर आर्टिकल देखा जाए, लाइव है ना आप लोग, इनका अनुच्छेद देखा जाए तो ये है पैंतालीस ए। ठीक, अगर मूल कर्तव्य का देखा जाए तो ये था भाग चार ए। आर्टिकल अगर बात करें इक्यावन ए ग्यारह, इन सभी जगह पे, इन सभी जगह पर कहा गया है कि शिक्षा का जो मूल जो अधिकार है वह छह से चौदह वर्ष तक के बालकों को निःशुल्क शिक्षा है। ये सब के बारे में जानते हैं क्या क्या इनमें अंतर है। ये क्या रहा है, मौलिक अधिकार क्या कहता है। यदि आपके भारत में कोई भी बालक छह वर्ष की आयु पूरी कर चुका है तो छह से चौदह वर्ष तक की शिक्षा लेने का ये उसका मूल अधिकार है जो भाग तीन में उसका फंडामेंटल राइट है। माने दुनिया भारत की कोई भी सरकार ऐसी नहीं है जो उनको निःशुल्क शिक्षा लेने से रोक सके। दूसरा है आर्टिकल इक्कीस ए। आर्टिकल इक्कीस से क्या है पता है आपको? इसमें अनुच्छेद है, भाग तीन अनुच्छेद इक्कीस ए में कहा गया है कि छह से चौदह वर्ष तक का अधिकार मूल अधिकार है, जहां पे बच्चों को निःशुल्क शिक्षा का अधिकार देता है। दूसरी तरफ एक नीति निर्देशक तत्व होता है, ये संविधान की भाग चार में है और जो संविधान के अनुच्छेद पैंतालीस ए में है वर्णित है। पैंतालीस ए में कहा गया प्रत्येक राज्य सरकार का यह कर्तव्य होगा अपने राज्य में निवास करने वाले छह से चौदह वर्ष तक के बालकों को निःशुल्क शिक्षा देने के साथ साथ अन्य मूलभूत सुविधाएं देंगे ताकि बच्चे उनके विद्यालय तक पहुंच सकें। यह बात भी आप जानते रहिएगा। फिर अगला जो टॉपिक है वो है यहाँ पे मूल कर्तव्य। मूल कर्तव्य के बारे में जान लीजिएगा। मूल कर्तव्य में क्या होता है कि प्रत्येक राज्य सरकार के नागरिकों का एक कर्तव्य होगा, प्रत्येक अभिभावक का यह कर्तव्य होगा कि वह अपने यहाँ छह से चौदह वर्ष तक के जो बालक हैं उन्हें निःशुल्क शिक्षा दिलाने का पूरा प्रावधान करे। इसके लिए अनुच्छेद इक्यावन ए का फर्स्ट है। ये हमारा मूल कर्तव्य है। ये क्या है? मूल कर्तव्य है और ये राज्य का कर्तव्य है और ये देश का कर्तव्य है कि वह हर हाल में उन्हें निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध करे। जरा आप बताइए ये सारे टॉपिक समझ में आए और डीप में बताएं। ये सभी एक ही साथ छियासीवें संविधान संशोधन 2002 में लाए गए थे। जरा कमेंट करके बताएं ताकि हम लोग कुछ और आगे पढ़ सकें। जरा कमेंट करके आप बताएं ताकि हम लोग इसके आगे पढ़ सकें। बताइएगा आप लोग, बताइए आप लोग, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। अब आपके सामने कुछ और प्रश्न की सीरीज आ चुकी है जिसका नाम है अभी गणितीय तार्किक चिंतन की प्रकृति में बालक चिंतन में और उनके शक्ति पैटर्न के अर्थ निकालना आदि। जल्दी से आप कमेंट करके इन प्रश्नों के जवाब जल्दी जल्दी दीजिएगा। पहला प्रश्न है, शायद आप देख पा भी रहे होंगे, तो शुरू करें। तैयार हैं आप लोग?
चलिए, प्रश्न है आपके सामने, आप लोग देख पा रहे होंगे, प्रेरणा क्रियाकलाप व समायोजित गणित शिक्षण के किस पक्ष से संबंधित है? जल्दी जवाब दीजिएगा। देखिएगा, यह इसका जो उत्तर होगा, इसका आंसर होगा आपका बी, क्रियात्मक पक्ष से। क्या होगा? क्रियात्मक पक्ष। क्रियात्मक पक्ष क्यों होगा? देखिए, सिम्पसन एक महोदय जी ने कहा था कि क्रियात्मक पक्ष के स्तर में प्रत्यक्षीकरण, व्यवस्था, कार्यप्रणाली, निर्देशांक ज्यामिति, अनुक्रिया, समायोजन आदि को किया जाता है। सब क्रियाकलाप के जो प्रक्षेपण है गणित शिक्षण का सबसे प्रमुख आधार तत्व होते हैं। इसलिए इसका उत्तर क्या होगा? क्रियात्मक पक्ष होगा। ठीक है, अगला प्रश्न हम लोग आगे देखते हैं। प्रश्न नंबर दो। दो क्या कह रहा है कि विद्यार्थियों में रुचियों, संवेगों, मनोवृत्तियों का विकास गणित के किस पक्ष से संबंधित है? ज्ञानात्मक पक्ष, भावनात्मक पक्ष, क्रियात्मक पक्ष, निम्नलिखित में से इसमें से कोई नहीं। तो संवेग जो होता है वह किससे होता है, जरा कमेंट करके बताइएगा आप लोग। यह हमेशा जो संवेग होता है, रुचियां होती हैं, मनोवृत्तियां होती हैं, यह गणित के, जी हाँ, भावनात्मक पक्ष सही जवाब। किससे संबंधित होती हैं? भावनात्मक पक्ष से संबंधित होती है। आगे बढ़ते हैं, अगला में है गणित की अच्छी पाठ्यपुस्तक के चयन के लिए हमें किस बात का ध्यान देना चाहिए। अभी कुछ देर पहले हमने इस तरह के प्रश्न को भी पढ़ा था, तो जल्दी से आप कमेंट करके बताइएगा किस तरह का होना चाहिए। प्रश्नावली के सारे प्रश्न दिए गए हों, पर्याप्त मात्रा में उदाहरण प्रश्नावली के प्रश्न हो, उदाहरण ज्यादा तथा प्रश्नावली के प्रश्न कम हो, उदाहरण तथा प्रश्नावली दोनों प्रश्न ज्यादा हो। इसका उत्तर क्या होगा? देखिए यहाँ पे एक बात का याद रखना, क्योंकि आपने गणित की किताबें पढ़ी होगी तो इसलिए आप इसका तुरंत अंदाजा लगा सकते हैं गणित की पाठ्य पुस्तक कैसी होनी चाहिए। यहाँ पे हमने ये देखा कि ये उदाहरण पर्याप्त मात्रा में उदाहरण प्रश्नावली के प्रश्न होने चाहिए। इस प्रकार दिया गया जो प्रश्न है उसका विकल्प क्या होगा? बी उसका राइट आंसर होगा, बी इसका सही जवाब होगा। जिन्होंने बी बताया है उन सभी के जवाब सही हैं। आगे देखते हैं, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, गणित की विषय का पाठ्यक्रम में महत्व है क्योंकि, गणित विषय का पाठ्यक्रम में महत्व है क्योंकि, जरा कमेंट करके बताएं क्यों गणित का महत्व ज्यादा है, जल्दी से कमेंट करके बताइए। देखिए यहाँ पे इसमें से कोई नहीं वाला जो काट दीजिएगा, यहाँ पे आप लिखिएगा ये सभी, ये सभी, ये सभी लिख लीजिएगा। चौथा विकल्प ये सभी। कह रहा है कि विज्ञान विषयों के अध्ययन में सहायक है, जी हाँ। तर्कात्मक सोच में विकसित करने में सहायक है, जी हाँ। व्यवहारिक जीवन उपयोगी है, जी हाँ। इसलिए इसका उत्तर क्या होगा? ये सभी ऑल ऑफ दीज होगा। क्या होगा? ऑल ऑफ दीज होगा। इसका उत्तर क्या होगा? डी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न नंबर पांच आप लोग देख लीजिएगा। जो विद्यार्थी ज्यामिति नहीं समझ सकते इस विद्यालय नहीं आ सकते, किसका कथन था? कमेंट करके बताइएगा ये कथन किसका था। जी हाँ, ये महान गणितज्ञ प्लेटो का कथन था। किसका कथन था? ये महान गणितज्ञ प्लेटो का कथन था। आगे बढ़ते हैं। गणित की पाठ्यपुस्तक के विषय वस्तु का संगठन कैसा होना चाहिए? अध्यापक के अनुसार, पाठ्यक्रम के अनुसार, विद्यार्थी के अनुसार, इसमें से कोई नहीं। कैसा होना चाहिए? अच्छा ये बताइए, क्या अगर आपके कक्षा में तीस लड़के हैं, तीसों लड़के अलग अलग सोच की हैं, तो क्या किताबें तीसों की अलग अलग होगी कि सिलेबस के आधार पर होगी? सिलेबस के आधार पर होगी कि बच्चों के आधार पर होगी? किसके आधार पर होगी बताइए? आप लोग बताइए, बच्चों के अनुसार किताबें होंगी या जो उनका सिलेबस है, सिलेबस के आधार पर? जी हाँ, इसलिए इसका उत्तर क्या होगा? पाठ्यक्रम के आधार पर भी इसका राइट आंसर। ठीक है, कोई दिक्कत, किसी कोई समस्या? आगे बढ़ते हैं। भास्कर, ध्यान से पढ़िएगा, भास्कर की लीलावती पुस्तक, भास्कर की प्रसिद्ध पुस्तक था जिसका नाम था लीलावती। इसको अंग्रेजी में किसने अनुवाद किया था? Taylor, James Taylor, Mark Taylor, M L Balambham, इसमें से कोई नहीं। कमेंट करके बताइएगा कौन। एक प्रश्न ये याद रखिएगा, भास्कर की जो प्रसिद्ध पुस्तक है क्या नाम है उसका? लीलावती है। जेम्स टेलर सही जवाब है आप लोग का, शायद जेम्स टेलर है। क्या होगा? जेम्स टेलर होगा। ठीक है, ये इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े। अगला है, गणित सभ्यता का दर्पण है। गणित सभ्यता का दर्पण है, यह कथन गणित के कुछ मूल्य से संबंधित है। सांस्कृतिक, अनुशासन, सामाजिक।
देखिए यह जो कथन है ये इसका विकल्प डी होगा, मतलब यह सांस्कृतिक संबंधित है, अनुशासन संबंधित, सामाजिक सभी पक्षों से संबंधित है। ठीक है, अगला है हमारा गणित की पाठ्यपुस्तक के विषम वस्तु को विकसित करना चाहिए। गणित के पाठ्यपुस्तक में विषय वस्तु को विकसित करना चाहिए। कैसे विकसित करना चाहिए, जरा कमेंट करके बताइएगा, फटाफट कमेंट करके जवाब दीजिएगा। गणित की पाठ्यपुस्तक में विषय वस्तु को विकसित करना चाहिए कैसे? अभ्यास के क्रम में, तार्किक क्रम में, समस्या क्रम में, ये सभी। इसको लिख लीजिएगा और याद कर लीजिएगा और इसकी स्क्रीनशॉट जरूर रखिएगा। ऐसा प्रश्न भी कई बार आपको मिलेगा कि गणित की जो पाठ्यपुस्तक की विषय वस्तु होती है वो हमेशा, अच्छा कुछ लोग कह रहे हैं ये सभी समस्या क्रम में रखते हैं आप लोग, अभ्यास क्रम में। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि आपको भिन्न पढ़ाना है, भिन्न के पहले आप क्या पढ़ाना पसंद करेंगे? अगर आपको भिन्न पढ़ाना है तो भिन्न के पहले क्या पढ़ाएंगे आप, बताइए? भिन्न के पहले आप क्या पढ़ाएंगे? जोड़ के पहले आप क्या पढ़ाएंगे? इसका को क्या होता है, कोई रूल होता है, क्या होता है बताइए? इसके लिए आप क्या करते हैं, इसका एक तार्किक क्रम में रहता है भैया, कोई रूल तर्क होगा ना तब ना आप पढ़ाएंगे। कैसा क्रम होगा? तार्किक क्रम होगा ना कि मनमाना आप जो चाहेंगे वो पढ़ा देंगे। पाठ पाठ्य पुस्तक की जो विषय वस्तु होती है वो तार्किक क्रम में होती है कि भिन्न के पहले अगर हम एलसीएम एचसीएफ पढ़ा देंगे तो भिन्न में हमें एलसीएम लेना होगा, दिक्कत नहीं होगा। जोड़ से पहले हमें संख्या रेखा से और संख्या पद्धति से परिचित कराना होगा ताकि जोड़ के समय उन्हें समस्या ना हो। इन बातों को जानकर हम तार्किक क्रम में व्यवस्थित करते हैं ना, न कि समस्या क्रम में, न अभ्यास क्रम में। बात समझ रहे हैं आप लोग जो लाइव हैं? बात समझ रहे हैं? दोबारा समझाएं, आप लोग बात समझ रहे हैं? आप बताइए, आप पाठ्यपुस्तक कैसे पढ़ाते हैं? मतलब मनमाना पढ़ा देते हैं कि अभ्यास के क्रम में पढ़ाते हैं या आप समस्या क्रम में पढ़ाते हैं, कैसे पढ़ाते हैं? एक रूल से पढ़ाते हैं ना, ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। इस तरह से पाठ्यपुस्तक की विषय वस्तु बनाएंगे तार्किक क्रम में, ताकि आपका तर्क काम करे, उनका भी तर्क काम करे। अब ऐसा है पहले जोड़ पढ़ा दो, फिर भिन्न पढ़ा दो, फिर प्रतिशत पढ़ा दो, ऐसे थोड़ी ना होता है, कोई क्रम न बना है, बस उसी बात की ये कह रहा है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर दस, मैं उम्मीद करता हूं आप इसका उत्तर जरूर बताएं क्योंकि अभी कुछ देर पहले हमने इसके बारे में आपको बताया था। लीलावती पुस्तक किसने लिखी है? लीलावती पुस्तक किसने लिखी है?
अभी मैंने अभी कुछ देर पहले बताया था, देखिए यहाँ पे कि भास्कर की लीलावती पुस्तक का अनुवाद किसने किया था अंग्रेजी में, तो यहाँ पे फिर आ गया लीलावती पुस्तक किसने लिखी थी? भास्कराचार्य ने। किसने लिखी थी? भास्कराचार्य ने लिखी थी। अगला प्रश्न आपका, सहसंबंध के दो चरणों में पाए जाने वाले संयुक्त संबंध का पता चला, यह कथन किसका है? यह कथन किसका है? ये लैंथ्रोप का है, इसमें ज्यादा समय आपका नहीं लेंगे। हाँ, ये लैंथ्रोप का सम है। आगे बढ़ते हैं, गणित की प्रकृति कैसी है? यह प्रश्न भी हम आपको कुछ देर पहले भी बताए थे। गणित की प्रकृति कैसी हो? गणित की प्रकृति कैसी हो? कठिन हो, सामान्य लोगों के लिए हो, अलंकारिक हो, तार्किक हो, कैसी हो? तार्किक हो। कैसा हो? तार्किक होना चाहिए। ठीक, अगला प्रश्न है तेरह, गणित सभ्यता का दर्पण है किसने कहा? गणित सभ्यता का दर्पण है ये किसने कहा? हागबेन ने। किसने कहा? हागबेन ने कहा। किसने कहा? हागबेन ने कहा। अगला है पाठ्यक्रम सिलेबस की उत्पत्ति कहाँ से हुई? सिलेबस शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई? यह लैटिन भाषा का है, तो ज्यादातर लैटिन भाषा से होता है। गणित की समझने की प्रवृत्ति कैसी होनी चाहिए? कठिन होनी चाहिए, सरल, तार्किक, सजावटी कैसी होनी चाहिए? गणित के समझने की प्रकृति कैसी होनी चाहिए? जल्दी कमेंट करके बताइए। अभी मैंने कुछ देर पहले इसको बताया है। सरल होनी चाहिए। यार अभी देखिए आप लोग कहाँ कहाँ मैंने बताया, एक यहाँ बताया गणित की प्रकृति तार्किक है, फिर यहाँ पे हम लोगों ने देखा नौवां देखा, प्रश्न नंबर नौ पढ़ लीजिए, ठीक, फिर नौ के बाद बारह पढ़ लीजिए, बारह के बाद फिर आप पंद्रह पढ़ लीजिए। तार्किक होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए? तार्किक होनी चाहिए। कैसी? तार्किक। इसमें हार्डी रामानुजन संख्या किसे कहते हैं? किसी को पता है इसमें से निम्नलिखित में से हार्डी रामानुजन संख्या किसे कहते हैं? बताइए। दो घनों का योग, जैसे यहाँ पे दस का क्यूब प्लस नौ का क्यूब या बारह का क्यूब प्लस एक का क्यूब कितना होता है? सत्रह सौ उनतीस होता है। क्या होता है? सत्रह सौ उनतीस। इसे क्या कहते हैं? रामानुजन संख्या कहते हैं। कौन संख्या कहते हैं? रामानुजन संख्या कहते हैं। दस का क्यूब क्या होगा? जैसे दस का अगर क्यूब लिखे हैं तो यहाँ हो जाएगा ना एक हजार एक हजार प्लस सात सौ उनतीस बराबर सत्रह सौ उनतीस रामानुजन संख्या। ये बारह का क्यों हो जाएगा? सत्रह सौ अट्ठाईस प्लस एक हो गया सत्रह सौ उनतीस। ये सभी क्या है? इसे रामानुजन संख्या या रामानुजन हार्डिन कहते हैं। दो संख्याएं आपको हो गई ये और ये, इनका जोड़ा इनका जोड़ा, ठीक है। इसका उत्तर क्या होगा? सी इसका राइट आंसर होगा। ठीक, जल्दी से इसका जवाब दीजिएगा क्या होगा। देखिए प्रश्न नंबर सत्रह और अट्ठारह में गलती हो गया है। प्रश्न नंबर अट्ठारह पहले पढ़ लीजिएगा। निम्न में से कौन सा भारतीय गणितज्ञ नहीं है? यहाँ पे आपको प्रश्न क्या लिखना था, कौन सा इसमें से भारतीय गणितज्ञ नहीं है? आप जरा कमेंट करके आपको बताना है इसमें से कौन भारतीय गणितज्ञ नहीं है, कौन इसमें से गणितज्ञ नहीं। प्रश्न का जवाब क्या है? गणितज्ञ नहीं है। गणितज्ञ कैसा गणितज्ञ? भारतीय गणितज्ञ। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय गणितज्ञ नहीं है? सारंगदेव क्या थे तब? अगर गणितज्ञ नहीं थे तो क्या थे? सारंगदेव क्या थे? एक संगीतकार थे। एक क्या थे? ये एक संगीतकार थे। क्या थे? यह एक संगीतकार थे। ये एक संगीतकार थे। क्या थे? एक संगीतकार थे। ठीक, अब यहाँ पे जो प्रश्न है इसमें से पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय गणितज्ञ नहीं है। ठीक, आते हैं इसके पिछले वाले प्रश्न में। यहाँ इसका प्रश्न यहाँ है, गणित बेहतर बेहतर होने के लिए एक व्यक्ति को क्या आवश्यकता है? गणित में बेहतर होने के लिए एक व्यक्ति को क्या आवश्यकता होगी? गणना में प्रवीणता। गणित में बेहतर होने के लिए एक इंसान को क्या होना चाहिए? ध्यान से बताइएगा। गणनाओं की प्रवीणता, अमूर्त चिंतन और तर्कसंगत विवेचन द्वारा समस्याओं को बनाने में, सूत्रबद्ध करने में, सूत्र याद करने में, हल करने में। बताइए क्या होगा? गणनाओं की प्रवीणता होना चाहिए। प्रश्न यही है, प्रश्न यहाँ है, गणित में बेहतर होने के लिए एक व्यक्ति को क्या आवश्यकता है? भैया जी सीधा सा एक लाइन का जवाब है कि अमूर्त चिंतन हो, तर्कसंगत विवेचना, समस्याओं को बनाने में और सूत्रबद्ध करने में। सूत्रबद्ध का मतलब होता है जब हम आगमन विधि का प्रयोग करते हैं तो पहले सूत्र नहीं आता, लेकिन बाद में सूत्र याद आता है। लेकिन यह सूत्र याद करने की बात कर रहा है तो याद करना क्या होगा? गलत होगा। हल करना गलत। गणना प्रवीणता, लेकिन यहाँ प्रश्न क्या पूछा है? गणित में बेहतर होने के लिए व्यक्ति को किस चीज की आवश्यकता पड़ेगी? वह अमूर्त चिंतन करता हो, तर्कसंगत विवेचना करता हो, समस्याओं को बनाने में, उन्हें सूत्रबद्ध करने में, उन्हें सूत्रबद्ध खुद से करे आगमन विधि की तरह, ठीक है। और इसके लिए आगमन विधि सबसे विधि मानी जाती है, ठीक है। अब अगला प्रश्न आपके सामने, जिन विद्यार्थियों को ज्यामिति शब्दावली उनके अर्थ समझने में कठिनाई होती है उनको सहायता करने के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए? जिन विद्यार्थियों को ज्यामिति शब्दावली और उनके अर्थ समझने में कठिनाई होती है उनकी सहायता करने के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए? उन्नीस का बताइए।
चार विकल्प है, चार विकल्प पर चर्चा कर लेते हैं। पहले है ज्यामिति शब्दावली परिभाषा को विद्यार्थी परीक्षा देखिए गलत हो गया। देखिए परिभाषा याद करना, शब्दावली लिखना, ये गलत हो गया। समूह चर्चा प्रोत्साहित करना ये हो सकता है। शब्दावली परिभाषा को रट कर याद करने बल देना ये भी गलत हो गया, मतलब ए और सी गलत है। डी देखिएगा, अधिक से अधिक गतिविधि कराना चाहिए उन, जैसे वर्ग पहेली कराइए, क्रॉसवर्ड पजल्स कराइए, जिक्सा पहेली कराइए आदि बनाने का हल करना चाहिए। तो देखिए डी सही है या बी सही है? समूह प्रोत्साहित करना चाहिए, क्या होगा बताइए? डी, हाँ इसका उत्तर क्या होगा? डी इसका होगा। चलिए एक प्रश्न और है, इसका जवाब दे दीजिए, इसके बाद आप लोग का समाप्त कर दिया जाए। प्रश्न नंबर बीस क्या है आपका? गणित, अधिक गणित, अधिक गणित कहाँ गया जी? अधिक गणित जानने की अपेक्षा यह जानना अधिक उपयोगी है कि गणितीकरण कैसे किया जाए। यह कथन किसके द्वारा दिया गया? बताइए, कथन किसके द्वारा दिया गया? यह कथन किसके द्वारा दिया गया? डेविड व्हीलर द्वारा। ठीक है, डेविड व्हीलर द्वारा, ये सही है। ठीक, इस प्रकार आज की जो दी गई प्रश्नों की सीरीज थी वो आपकी हमने लगभग खत्म कर दिया। आज आप लोग को पढ़ने में कोई दिक्कत, कोई समस्या आई हो तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 21, यहीं से कल हम लोग शुरुआत करेंगे। अगली क्लास, मतलब अगली क्लास के जब हम लोग शिक्षण पढ़ेंगे तो वहाँ पे हम यहीं से प्रश्न नंबर 21 से शुरू करेंगे। 21 याद रखिएगा, विद्यार्थियों को प्रसिद्ध गणितज्ञ श्री रामानुजन के जन्म की जयंती की स्मृति पर सीबीएसई ने गणित सप्ताह मनाने की घोषणा की थी, वह क्या था? तो हम लोग जब शुरुआत करेंगे अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर इक्कीस से शुरू करेंगे। यहीं से हम लोग अपने प्रश्न की शुरुआत करेंगे। अच्छा, इसके पहले हमने पढ़ाया क्या आप लोग को ये? मुझे याद नहीं आ रहा है। संख्यात्मक नवाचार तकनीकी में योग्यता में वृद्धि, संख्यात्मक नवाचार प्रशिक्षण में अभिवृद्धि में वृद्धि, संख्यात्मक नवाचार प्रशिक्षण में योगात्मक वृद्धि, संख्यात्मक नवाचार तकनीकी में वृद्धि क्या होगा? देखिए इसमें ध्यान से देने योग्य बात है कि नवाचार, संख्यात्मक नवाचार तो सही है, तकनीकी योग्यता गलत, प्रशिक्षण में योग्यता गलत, अभिवृद्धि गलत, प्रशिक्षण वृद्धि, इसका मतलब बी जिन्होंने बताया है वो सभी राइट आंसर, बी इसका राइट आंसर। ठीक है, इस प्रकार आज की जो ये प्रश्नों की सीरीज थी ये पूरी तरह से खत्म हो गई। अगर आपके मन में कोई डाउट, कोई समस्या आई हो तो आप पूछ सकते हैं।
किसी के मन में अगर कोई समस्या, कोई डाउट आया हो तो आप पूछ सकते हैं। कोई समस्या अगर हो आपके मन में या कोई चीज़ें समझ में ना आई हो, वह आपको पूछना हो तो आप पूछ सकते हैं एकदम आसानी के साथ। हम आपको पूरा समझाएंगे, स्पष्ट करेंगे, बताने का प्रयास करेंगे ताकि आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। और सबसे बड़ी बात है कि आप लोग E-Learning With Durgesh से जुड़े रहिएगा और हो सके इस वीडियो को अपने सभी साथियों को शेयर करिएगा। ऑनलाइन क्लास उपलब्ध है, नोट्स भी हमारे यहाँ से उपलब्ध है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप लोग को नोट्स हमारे टेलीग्राम पे मिल जाएगी। टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करिएगा, सर्च करिएगा DURGESHSIR, बिना स्पेस दिए DURGESHSIR सर्च करिएगा, D U R G E S H S I R, E-Learning With Durgesh आएगा, उसे आप ज्वाइन कर लेंगे। वहाँ पे आपको ऑनलाइन क्लास, नोट्स आदि सभी जो समस्त चीज़ें होती हैं वहाँ से मैं आपको उपलब्ध करा दूंगा। शिक्षण में पूरी गारंटी है, शिक्षण में आपके कोई प्रश्न गलत नहीं होंगे। इसके साथ साथ हम आपको pedagogy का सेक्शन भी उपलब्ध करा देंगे। इसके अलावा भी हम अपने प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध करा देंगे ताकि आप लोग अपनी तैयारी और बेहतर करके और सिलेक्शन के और करीब और नज़दीक पहुँच सके। आपके मन में कोई समस्या, कोई डाउट हो तो बताएं, कोई दिक्कत है? चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। एक बार आप सारे प्रश्न आप एक बार देख लीजिएगा, हो सकता है काम के आपके लिए हो जाए। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका, थैंक्स टू ऑल, क्योंकि हमारी क्लासेस काफ़ी लंबी होती हैं, ठीक है। और best of luck, best of luck. जय हिंद, जय भारत। ईश्वर करे आप लोग दिन दुना रात चौगुना आगे बढ़ते रहें और जल्दी जल्दी आप लोग सेलेक्ट हो, सिलेक्शन के नज़दीक पहुँचें। मैं आज रहूँ या ना रहूँ पता नहीं कि हम प्रतिदिन अभी क्लास ले पाए ना ले पाए, लेकिन आप जहाँ भी पढ़े, जैसे भी पढ़े, जब भी परीक्षा में जाएँ और बेहतर परिणाम दें, ये हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं, ठीक है। Best of luck, bye bye.